Hello and welcome back to Competition Community. आप सभी का स्वागत है Competition Community के यूट्यूब चैनल में। आप लोग देख रहे हैं SSC CGL and CHSL का यूट्यूब कोर्स, जिसमें आज एक नया टॉपिक स्टार्ट होने वाला है। आप लोग देख पा रहे हैं Trigonometry Part 1, ये इंट्रोडक्शन वीडियो है। इसमें सारी चीजें, बेसिक चीजें जो है वो मैं यहां पर बताऊंगा, ठीक है। तो अगर आप यहां maths बैकग्राउंड से हैं या नहीं हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। खासतौर से यदि आप maths बैकग्राउंड से हैं, आप जानते हैं बेसिक चीजें, तो आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना होगा, क्योंकि यहाँ पर मैं सारी चीजें कवर करने वाला हूँ। तो यहाँ पर एंगल वैल्यूज क्या होते हैं, साइन थीटा के, कॉस थीटा के, सारी चीजें मैं बेसिक से बताऊंगा कि होता क्या है, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे लोगों को Trigonometry से डर भी लगता है, लेकिन इतने डरने वाली कोई बात नहीं है। काफी बेसिक चीजें हैं, आप अगर समझने लग जाए सारी चीजें तो आसान लगने लगेगी। तो मेरी कोशिश यही रहेगी मैं आपको सारी चीजें आसान करके बताऊं, ट्रिक के जरिए हम यहाँ पर चीजों को याद भी करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चलिए, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें ताकि सारे नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिलते रहें। नोटिफिकेशन टाइमली नहीं भी मिल रहा है तो इस बात को समझ लीजिए कि SSC CGL and CHSL का कोर्स अभी जब से मार्च चालू हुआ है, 1 मार्च से अब 3 शिफ्ट में हो चुका है, ठीक है। 12 बजे से 12 PM to 2 PM एक शिफ्ट है, एक शिफ्ट आपका 2:30 बजे का है, 2:30 PM पे दूसरा लेक्चर आता है दिन का, जो कि 4:30 बजे के बीच तक का है, 4:30 PM, और तीसरा लेक्चर शाम के 5 बजे से 7 बजे के बीच में, ठीक है। तो ये 3 लेक्चर्स आपको डेली बेसिस पे मिल रहे हैं, जिसमें से maths, रीजनिंग, साइंस, जीएस, ठीक है, इंग्लिश, सारी चीजें इसमें कवर्ड हो, हो रही है, ठीक है। और SSC CGL CHSL का बेस्ट क्वालिटी कंटेंट के साथ फ्री ऑफ कॉस्ट में, जिसमें कोई हिडन शुल्क आपसे नहीं लिया गया, सारी चीजें फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्रोवाइड कराई जा रही है इस चैनल के माध्यम से, ठीक है। टेलीग्राम चैनल और टेलीग्राम ग्रुप डिस्कशन में आप जुड़ सकते हैं, ताकि जो भी डाउट है उसमें आप हमारे लेक्चर से हो, चाहे जो पीडीएफ आपको प्रोवाइड हो रही है प्रैक्टिस शीट की उससे हो, कोई भी डाउट हमने जो आपको पढ़ाया है उसमें से अगर आपको कुछ भी डाउट पूछना है उसमें आप पूछ सकते हैं डिस्कशन ग्रुप में, क्योंकि सारे फैकल्टीज उसमें जुड़े हुए हैं और आप वहां पे जो भी डाउट पूछेंगे उसमें हम आपको वहां पे रिप्लाई दे देंगे, ठीक है। चलिए अब मैं स्टार्ट करता हूं इस चैप्टर को, नए चैप्टर को, Trigonometry की। देखिए Trigonometry की मैं बात करूं तो 3 सवाल आपके फिक्स्ड है प्री में, 25 क्वेश्चन आपके आते हैं। कभी-कभी किसी किसी शिफ्ट में 4 क्वेश्चन भी देखने को मिल सकता है, लेकिन 3 सवाल जो है ये फिक्स्ड है, मतलब एक बड़ा वेटेज रखता है Trigonometry आपके प्री एग्जाम के लिए, ठीक है। तो इसमें घबराने की बात नहीं है और बहुत आसान क्वेश्चंस ही आते हैं। मैं सारी चीजें आपको समझाऊंगा और बेसिक से समझेंगे tricks के जरिए। तो आज पहला वीडियो है, आज हम यहाँ पर Angles के बारे में और values of Trigonometry Ratios के बारे में यहाँ पर डिस्कशन करेंगे, उसके बाद उसके कुछ सवाल देखेंगे। तो पेशेंस रखिए, जैसे कि मैंने बताया अगर आप maths बैकग्राउंड से हैं तो आप आराम से इसको देखेंगे, पेशेंस रखेंगे, ठीक है। और जो maths बैकग्राउंड से नहीं है आप लोग थोड़ा समझने चालू करिए, क्योंकि सारी चीजें यहाँ पर मैं बेसिक से आपको बताऊंगा, ठीक है। चलिए तो देखिए Part 1 वीडियो है Trigonometry का, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात भाई, Trigonometry जो शब्द बना है ये 3 शब्दों को मिलाकर बना है, ट्राई, ग्नो और मेट्री। ट्राई, ग्नो और मेट्री, त्रिकोणमिति, जैसे आप हिंदी में देख सकते हैं इसका नाम। तो Trigonometry जो है 3 शब्दों के मेल से बना है, ट्राई, एक है गुनो, और तीसरा है मेट्री। तो मेट्री का मतलब होता है मेजरमेंट, गोनो का मतलब होता है साइड और ट्राई का मतलब होता है तीन। तो तीन साइड्स का मेजरमेंट। तो खास तौर से यानी कि एक ट्रायंगल की बात कर रहा है और उस ट्रायंगल में भी एक स्पेशल ट्रायंगल होता है, राइट एंगल ट्रायंगल, यानी सम कोण त्रिभुज। यानी कि देखिए एक यहां पर 90 डिग्री वाला ट्रायंगल होता है। 90 डिग्री का मतलब एक 90 डिग्री हो जिसमें उसी को हम क्या कहते हैं, तो राइट एंगल ट्रायंगल कहते हैं। तो Trigonometry जो है वो इसी राइट एंगल ट्रायंगल के बेसिस पे है, ठीक। तो इसको हम क्या कहते हैं, जब भी एक त्रिभुज में ए बी सी एक त्रिभुज है जिसमें कि एक भुज, एक कोण जो है, एक एंगल जो है वो 90 डिग्री का बन जाए तो इसी को हम क्या कहते हैं, राइट एंगल ट्रायंगल। इसको हम क्या कहेंगे, right angle triangle, right angle triangle, समकोण त्रिभुज, हिंदू हिंदी वाले लिखेंगे समकोण त्रिभुज, ठीक है। तो ये क्या हो गया, राइट एंगल ट्रायंगल हो गया। अब ये जो एंगल है इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं एंगल, यानी कि ये हो गया आपका थीटा, ठीक, ये हो गया आपका थीटा। किसी भी त्रिभुज में तीन जो कोण होता है, तीनों कोण का जो योग होता है, ये वाला अगर एंगल प्लस ये वाला एंगल प्लस ये वाला एंगल, तीनों एंगल को जोड़ोगे तो हमेशा कितना आता है, तो हमेशा यहां पर एक A plus B plus C हमेशा 180 डिग्री होता है। तो अगर आप यहां से देखें, ये तो 90 डिग्री तो पूरा का पूरा एक एंगल ही ले गया, मतलब बाकी दोनों जो एंगल्स हैं, ये वाला एंगल प्लस ये वाला एंगल, इन दोनों एंगल को जोड़ने पर 90 डिग्री बनना चाहिए कि नहीं, यानी इसको और इसको जोड़ दिया जाए तो 90 डिग्री बनना चाहिए। तो अगर ये दोनों 90 डिग्री है तो ये जो बचा हुआ कोण होता है ये हमेशा कितना हो जाएगा, तो 90 डिग्री माइनस थीटा हो जाएगा। क्या आप मेरी इस बात से सहमत हैं? किसी भी त्रिभुज में, किसी भी ट्रायंगल में तीनों एंगल का जो योगफल होता है ये 180 होता है, जिसमें से एक एंगल अगर 90 ले गया तो बाकी दोनों का सम 90 होगा। अगर एक थीटा है तो दूसरा 90 डिग्री माइनस थीटा होना अनिवार्य हो जाता है, ठीक। यहां तक समझ में आ गई। अब देखिए इस त्रिभुज में कुछ टर्म्स हैं, कुछ टर्मिनोलॉजीज हैं, उसको समझना चालू करिए। सबसे पहली बात, ये जो कोण है थीटा, तो अगर त्रिभुज इस तरीके से है तो ये जो है ये बेस कहलाता है। बेस यानी कि आधार, ये क्या है, बीसी जो है बेस है, इसको हम क्या कहेंगे, बेस यानी कि आधार, ठीक है। इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे स्मॉल बी से। किससे रिप्रेजेंट करेंगे, तो स्मॉल बी से रिप्रेजेंट करेंगे। ये वाला जो साइड है इसको हम कहते हैं परपेंडिकुलर। परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर का मतलब क्या है, हिंदी वाले लिखेंगे लंब। क्या है, लंब। तो ये है भाई आपका लंब परपेंडिकुलर। अब ये परपेंडिकुलर सीधा सीधा रेखा दिख रहा है, मतलब इस थीटा के लिए ये वाला जो एंगल उसके ऑपोजिट में आ गया, इसी को हम क्या कहेंगे, परपेंडिकुलर यानी कि लंब, ठीक है। साथ में ये जो तीसरा वाला साइड है इसको हम कहते हैं भाई हाइपोटेन्यूज। क्या कहते हैं, हाइपोटेन्यूज। हाइपोटेन्यूज।
ठीक है, हिंदी वाले क्या लिखेंगे तो कर्ण। ठीक है, तो हाइपोटेन्यूज क्या है समझ में आ गया। तो परपेंडिकुलर बेस और हाइपोटेन्यूज, परपेंडिकुलर बेस और हाइपोटेन्यूज यानी कि लंब, आधार और यहां पर आपका तीसरा जो है वो उसको हम कहते हैं कर्ण। ठीक है, समझ में आ गया कौन से साइड को क्या कहते हैं। तो यहां से कुछ Ratios होते हैं। Ratios का मतलब क्या है कि अगर मैं यहां पर इस परपेंडिकुलर बटा बेस को कह दूं तो उसका एक नाम है, मतलब कि यहां पर इस परपेंडिकुलर को स्मॉल बी से हम रिप्रेजेंट करते हैं, इस हाइपोटेन्यूज को स्मॉल एच से हम रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, तो यहां पर कुछ नाम है इस Ratios का, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो जिसे हम कहते हैं। ठीक है, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो, ट्रिग्नोमेट्रिक Ratios. तो सबसे पहले भाई ये साइन थीटा कॉस थीटा होता क्या है समझिए। अगर मैं यहां परपेंडिकुलर देख रहा हूं, ये परपेंडिकुलर बटा बेस और परपेंडिकुलर बटा हाइपोटेन्यूज और बेस बटा हाइपोटेन्यूज, इन सब का एक नाम है। तो सबसे पहली बात, अगर यहां पर कभी भी आपको कोई परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाय हाइपोटेन्यूज दे दे तो ये होता है भाई साइन थीटा। इसी को हम क्या कहते हैं, साइन थीटा। क्या होता है, perpendicular divided by hypotenuse, perpendicular divided by hypotenuse. यहां तक क्लियर। ये है आपका A B divided by hypotenuse, H कर दोगे साइन थीटा आता है। इसी को हम क्या कहते हैं, रेशियो। तो साइन थीटा देखिए, घबराइए मत, ये क्या है, एक रेशियो है किसका किसका, तो लंब बटा कर्ण का। वहीं अगर बेस डिवाइडेड बाय हाइपोटेन्यूज कर दिया जाए तो ये आपका कहलाता है कॉस थीटा। कॉस थीटा क्या है, तो कॉस थीटा है लंब यानी कि बेस डिवाइडेड बाय हाइपोटेन्यूज। यहां तक क्लियर। अब यहीं से यदि मैं टैन थीटा निकालूं तो टैन थीटा तीसरा हो जाएगा, टैन थीटा तीसरा रेशियो है, और टैन थीटा को क्या कहते हैं, तो perpendicular divided by base, perpendicular divided by base. अब इसको याद करने के तरीके बहुत सारे हैं, ठीक। मैंने क्या क्या लिखा है इसका एक बार देख लेते हैं। मैंने लिखा पहले साइन थीटा, फिर लिखा कॉस थीटा, फिर लिखा टैन थीटा। इसको याद करने के तरीके बहुत सारे हैं, आप इस तरीके से भी याद रख सकते हैं कि यहाँ आपको क्या दिख रहा है पी, यहाँ क्या दिख रहा है बेस, यहाँ क्या दिख रहा है पी, फिर यहाँ नीचे देखोगे तो एच दिखा, फिर एच दिखा और बी दिखा। तो देखिए इसका शॉर्ट ट्रिक है, आप ऐसे लिखिए पंडित बद्री प्रसाद हरि हरि बोल, इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं, ठीक है। पंडित बद्री प्रसाद, पी है, फिर बी है, फिर पी है, फिर एच एच बी है, तो हरि हरि बोल, इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं। न्यूमरेटर में देखिए P B P H H H, sine theta cos theta tan theta, इस तरीके से आप इसको याद रखेंगे, ठीक है। तो ट्रिग्नोमेट्रिक Ratios क्या है समझ में आ गया यहां तक। चलिए अब देखिए यहां से आगे बढ़ने के पहले कुछ और वैल्यूज आप याद रखिए। जैसे कि अगर मैं यहां इसका उल्टा कर दूं, इसका उल्टा कर दूं तो क्या आ जाएगा, हाइपोटेन्यूज बाय बेस परपेंडिकुलर आ जाएगा। इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को हम कहते हैं कोसेक थीटा। मतलब साइन थीटा का व्युत्क्रम जो होता है वो होता है कोसेक थीटा। क्या होता है, कोसेक थीटा।
कोसेक थीटा कितना है तो हाइपोटेन्यूज डिवाइडेड बाय परपेंडिकुलर, मतलब जैसे ही आपने यहाँ साइन थीटा लिखा, इसका मैंने व्युत्क्रम ले लिया तो एच बाय पी आया, ये होता है कोसेक थीटा। कॉस थीटा है, इसका भी मैं व्युत्क्रम ले लूंगा, अगर व्युत्क्रम ले लूंगा तो क्या आ जाएगा, सेक थीटा आ जाएगा, सेक थीटा, ठीक है, सीकेंट थीटा इसको कहते हैं, हाइपोटेन्यूज डिवाइडेड बाय बेस। तो यहां पर हाइपोटेन्यूज बटा बेस करने पर यहां से जो रेशियो निकलता है उसको हम क्या कहते हैं, सेक थीटा लिखते हैं, जो कि वन बाय कॉस थीटा है। इसका वैल्यू हो जाएगा कॉट थीटा, और कॉट थीटा बराबर क्या है तो कॉट थीटा बराबर है टैन थीटा का व्युत्क्रम, और अगर मैं यहां से टैन थीटा का व्युत्क्रम करूं तो टैन थीटा का व्युत्क्रम हो जाएगा कॉट थीटा, जो कि है बेस डिवाइडेड बाय परपेंडिकुलर, ठीक। और बेस डिवाइडेड बाय परपेंडिकुलर मतलब ये आधार बटा परपेंडिकुलर। क्लियर, यहां तक बातें समझ में आ गई। चलिए अब यहां से आगे बढ़ने के पहले, ठीक, यहां से आगे बढ़ने के पहले कुछ चीजों को नोट डाउन करके चलिए। एक रिजल्ट मैं यहां पर बताऊंगा और उस रिजल्ट के तहत हम बाकी चीजों को यहां पर लिखना चालू करेंगे। जैसे कि सपोज करिए, सबसे पहली बात आपने लिखा यहां पर साइन थीटा क्या है तो perpendicular divided by hypotenuse, perpendicular divided by hypotenuse. अगर मैं इस त्रिभुज को घुमा के इस तरीके से बना दूं, यानी कि ये सी इधर आ जाएगा, ठीक है, इस तरीके से मैंने इसको एंटी क्लॉकवाइज एक बार घुमाया तो सी यहां पे आ गया, बी यहां पे आ गया, ए यहां पे आ गया। जैसे ही ऐसा किया तो ये 90 डिग्री बन गया। ये वाला जो कोण था, ए वाला कोण, ये कितना है, आप कहोगे सर ये तो 90 डिग्री माइनस थीटा है, ये वाला कोण, ठीक, 90 डिग्री माइनस थीटा। तो अगर इस एंगल पर मैं साइन थीटा एक बार और लगा लूं या कॉस थीटा मैं लगा लूं, जैसे ही मैं यहां पर कॉस लगाऊं, कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा, क्या लगा लूं, कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा। जैसे ही मैं कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा लगाऊंगा तो बताइए क्या आ जाएगा, कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा। अब देखिए कॉस का डेफिनेशन क्या है कि आधार बटा हाइपोटेन्यूज होता है, आधार बटा हाइपोटेन्यूज। तो अब आधार क्या है, आधार तो बन गया भैया ए बी, और ए बी का मतलब क्या है तो परपेंडिकुलर है, मतलब इसका वैल्यू है पी डिवाइडेड बाय हाइपोटेन्यूज, तो वही है एच है, वही है एच है। मतलब कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा क्या होता है तो पी बाय एच होता है। कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा क्या है तो पी डिवाइडेड बाय एच है। यहां तक आप बातों, मेरी बातों से सहमत है। कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा क्या है तो पी बाय एच है, पी क्या है परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज क्या है ये एच। क्योंकि आप जब इस एंगल पे कॉस थीटा लगाएंगे तो अब आधार ये हो गया और साथ में हाइपोटेन्यूज ये हो गया, तो बेस डिवाइडेड बाय हाइपोटेन्यूज करने पर यही वैल्यू आ रहा है। क्लियर? मतलब समझिए कि कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा का वैल्यू पी बाय एच है और यहां से साइन थीटा का वैल्यू भी पी बाय एच है। क्या मैं ये लिख सकता हूं कि साइन थीटा बराबर कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा है? क्या आप मेरी इस बात से सहमत हैं? तो साइन थीटा बराबर क्या हो जाता है कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा। इस चीज का नोट बना के रखेंगे, ठीक है। तो यहां से मैं कुछ चीजों को नोट डाउन करवाऊंगा आपको, इसको नोट करिए। सबसे पहली बात आप क्या लिखेंगे, साइन थीटा बराबर क्या होता है cos 90 degree minus theta. Clear? दूसरी बात क्या लिखेंगे कि कॉस थीटा जो है, अगर ये 90 डिग्री माइनस थीटा है तो ये भी साइन 90 डिग्री माइनस थीटा हो जाएगा। यहां तक क्लियर है पहला। सेकेंड फॉर्मूला आप लोग लिखेंगे कि सेक थीटा बराबर क्या हो जाता है, सेक थीटा बराबर हो जाएगा, ठीक है, कोसेक 90 डिग्री माइनस थीटा। जैसे मैंने इसको प्रूफ किया वैसे ही आप इसको भी प्रूफ कर सकते हैं। और कोसेक थीटा बराबर क्या हो जाएगा, कोसेक थीटा बराबर हो जाता है सेक 90 डिग्री माइनस थीटा। ठीक, यहां तक क्लियर। तीसरा, तीसरा पॉइंट आ जाएगा टैन थीटा। टैन थीटा बराबर क्या हो जाता है, तो टैन थीटा बराबर हो जाएगा cot 90 degree minus theta, cot 90 degree minus theta, मतलब कॉट थीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा tan 90 degree minus theta. जैसे मैंने इसको प्रूफ किया, जैसे मैंने इसको प्रूफ किया कि साइन थीटा बराबर कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा है, वैसे ही आप बाकी चीजों को भी प्रूफ कर सकते हैं। एक चीज यहां पर आप नोट डाउन कर लेना, क्या है कि देखिए टैन जो होता है और कॉट जो होता है एक दूसरे के व्युत्क्रम तो होता ही है, क्योंकि यहाँ परपेंडिकुलर बाय बेस है तो यहाँ बेस बाय परपेंडिकुलर है, एक दूसरे के व्युत्क्रम तो है, लेकिन साथ ही साथ ये एक दूसरे के सब कॉम्प्लीमेंट्री एंगल पे भी, यानी कि एक दूसरे के पूरक कोण पे भी एक दूसरे में कन्वर्ट हो जाते हैं। यानी टैन थीटा बराबर कॉट 90 माइनस थीटा है, कॉट थीटा बराबर टैन 90 माइनस थीटा है। साथ में यहां पर आप देखेंगे कि टैन थीटा और कॉट थीटा एक दूसरे के व्युत्क्रम है, ऐसा बाकी किसी में नहीं होता, क्योंकि कॉस और सेक एक दूसरे के व्युत्क्रम होता है, साइन और कोसेक एक दूसरे के व्युत्क्रम होते हैं, लेकिन जब 90 डिग्री में कन्वर्ट करने का बात होती है तो साइन थीटा कॉस थीटा में कन्वर्ट होता है, कॉस थीटा साइन थीटा में, और कोसेक सेक में कन्वर्ट होता है, सेक कोसेक में कन्वर्ट होता है। टैन और कॉट दो ऐसे वैल्यूज है जो कि 90 डिग्री माइनस थीटा में एक दूसरे में कन्वर्ट हो जाते हैं, साथ में एक दूसरे के व्युत्क्रम में भी एक दूसरे में कन्वर्ट हो जाते हैं। ठीक, तो अब इस, इसको और इसको देखकर क्या समझ में आ रहा है, आप यहां से कुछ चीजों को और नोट डाउन करेंगे कि टैन थीटा, यहां से कुछ चीजों को हम नोट डाउन करेंगे कि साइन थीटा जो है ये वन बाय कोसेक थीटा होता है, वन बाय कोसेक थीटा होता है, रिवर्स है ना एक दूसरे का, और कोसेक थीटा क्या हो जाएगा तो वन बाय साइन थीटा हो जाएगा। ठीक, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या है कि कॉस थीटा जो है ये वन बाय सेक थीटा है, क्लियर। और टैन थीटा क्या है, टैन थीटा है one by cot theta, clear. ये एक दूसरे के व्युत्क्रम है, मतलब इसका उल्टा भी सही है कि अगर आप यहां से कोसेक थीटा निकालने जाएंगे तो कोसेक थीटा क्या हो जाएगा, कोसेक थीटा हो जाएगा one by sine theta, clear. और अगर आप यहां से निकालना चाहेंगे सेक थीटा, सेक थीटा हो जाएगा one by cos theta, clear. यहां से टैन थीटा है, अब ये कॉट थीटा की बारी आई, कॉट थीटा बराबर क्या हो जाएगा वन बाय टेन थीटा। यहां तक क्लियर है सारी चीजें। साइन थीटा बराबर one by cosec, cos theta बराबर one by sec, tan theta बराबर वन बाय कॉट, और कॉट थीटा क्या है तो one by tan theta, sec theta हो जाएगा one by cos theta, cosec theta हो जाएगा वन बाय साइन थीटा। यहां तक क्लियर है सारी चीजें, ठीक है। अब देखिए यहां से एक दो चीज और आप नोट करके रखेंगे कि टैन थीटा क्या है, टैन थीटा होता है sine theta by cos theta, sine theta by cos theta, क्यों ऐसा मैंने लिख दिया? ऐसा इसलिए लिखा है क्योंकि देखिए भाई साइन थीटा का वैल्यू क्या था? साइन थीटा था perpendicular by hypotenuse, cos theta क्या था? बेस बाय हाइपोटेन्यूज। और अगर मैं इन दोनों को डिवाइड करूं, एच एच कट जाएगा, बचेगा पी बाय एच। तो sine theta by cos theta करने पर टेन थीटा आता है, और कॉट थीटा क्या हो जाएगा? कॉट थीटा हो जाएगा cos theta by sec theta, cos theta by sec theta, यानी इसका जस्ट रिवर्स हो जाएगा। तो आप यहां पर ऐसा भी लिख सकते हैं कि कॉट थीटा जो है ये हो जाता है cos theta divided by sine theta. ठीक है, ये कुछ फॉर्मूलेस को आप नोट डाउन कर सकते हैं। ठीक है, तो कुछ बेसिक बेसिक से फॉर्मूला आपने लिख लिया होगा। ठीक है, अब यहां से इसके एंगल मेजरमेंट पे क्या वैल्यूज होते हैं इसके ऊपर भी थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप इसके एंगल मेजरमेंट पे भी समझे चीजों को कि क्या होता है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारी चीजें क्योंकि आपके डायरेक्ट क्वेश्चंस बनते हैं। और वैल्यू पुटिंग में भी मैं अभी जो बातें बता रहा हूं, वैल्यू पुटिंग जो है वो मैं आपको आने वाले वीडियोस में समझाऊंगा। और Trigonometry के बहुत सारे क्वेश्चन वैल्यू पुटिंग से हो जाते हैं, तो अभी जो वैल्यूज हम सीखेंगे वो इंपॉर्टेंट है, उसको आप अच्छे से नोट करिए, ट्रिक के जरिए हम इसको समझेंगे। चलिए, वैल्यू पुटिंग में जाने के पहले आप कुछ चीजों को यहां से नोट डाउन करना चालू करिए। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, अब देखिए यहां से आप समझिए कि मैंने कहा कि ये क्या है, तो एंगल है, ये क्या है, एंगल है, ये क्या है, एंगल है, इसका वैल्यू मैंने लिखा थीटा और इसका मैंने लिखा 90 डिग्री माइनस थीटा। तो जो एंगल यानी कि कोण होता है, ठीक है, एंगल यानी कि जो कोण होता है, इस कोण को मेजर करने के दो तरीके हो सकते हैं। एक तो होता है भाई डिग्री मान, यानी इसको डिग्री में आप इसको मेजर कर सकते हैं। दूसरा होता है कि आप इसको रेडियन मेजरमेंट, रेडियन मेजरमेंट आप इसका ले, लेते चलें। तो डिग्री यानी कि जैसे कि यहाँ 90 डिग्री लिखा हुआ है तो 90 डिग्री इस तरीके से। रेडियन में क्या होता है, इसको आप लिख सकते हैं pi by two radian, pi by two radian. अब इसको समझ लेते हैं कि इस पाई बाई टू का मतलब और 90 डिग्री का मतलब क्या है, इसको थोड़ा समझ लेते हैं। रेडियन मेजरमेंट और डिग्री मेजरमेंट, डिग्री मेजरमेंट और रेडियन मेजरमेंट में क्या रिलेशन है, इसको थोड़ा समझ लेते हैं। ठीक है, देखिए एंगल जो होता है, जैसे कि सपोज करिए कि ये एक लाइन है, यानी कि एक किरण है, किरण का मतलब होता है एक बिंदु से निकला हुआ एक वैल्यू। ठीक, अब जैसे ही यहां से मैं दूसरा एक और किरण बना लूं तो यहां से एक दूसरा किरण इस तरीके से बन जाता है। अब सपोज करिए जैसे कि एक क्लॉक के जरिए समझ लेते हैं, ये जो क्लॉक होता है उसमें दो हैंड होते हैं, तो हमेशा इन दोनों हैंड के बीच में एक एंगल बना हुआ रहता है। ठीक है, इसी एंगल को हम क्या कहते हैं, थीटा कहते हैं। तो एक कंप्लीट एंगल का मतलब होता है कि आपने यहां से स्टार्ट किया, ओ ए से आपने स्टार्ट किया और यहां से आप पूरा का पूरा गोल घूम के यहां से वापस यहां तक आ गए, तो इसी को हम क्या कहते हैं, कंप्लीट एंगल 360 डिग्री। पूर्ण एंगल जो है वो 360 डिग्री का होता है, मतलब यहां से आप स्टार्ट करके यहां तक इसको पूरा वा-, वापस घूम के आ गए तो ये 60 डिग्री होता है। अब अगर मैं इसको दो पार्ट में बांट दूं इस तरीके से तो 180 डिग्री हो जाएगा। मतलब कि देखिए दो पार्ट में बांटने का मतलब कि अगर मैं सीधा का सीधा लाइन बना दूं तो आधा पार्ट इधर आधा पार्ट इधर, तो हमेशा एक सीधी रेखा में 180 डिग्री बनता है। और अगर मैं इसको चार बराबर हिस्सों में बांट दूं तो यहां पर ये जो है परपेंडिकुलर बन जाते हैं, यानी कि लंब बन जाते हैं, और सारे के सारे यहां पर भी 90 डिग्री, यहां पर भी 90 डिग्री, यहां पर भी 90 डिग्री और यहां पर भी 90 डिग्री बनाते हैं। ठीक है, यहां तक क्लियर है सारी चीजें। अब देखिए मैं यहां पर वापस आता हूं, यानी कि आपको यह समझा देता हूं कि रेडियन मेजरमेंट और डिग्री मेजरमेंट में क्या सिमिलैरिटी है, यानी कि इसको कन्वर्ट कैसे करते हैं एक रेडियन मेजर से एक डिग्री मेजर में। तो समझिए इस बात को, रेडियन का मतलब क्या है? रेडियन का मतलब होता है कि ज-, जैसे सपोज करिए कि यहां पर एक ये रेडियस है, ये सेंटर है किसी सर्कल का, ठीक है, किसी वृत्त का केंद्र है ये, ठीक। और अगर मैं यहां से इसको वृत्त का केंद्र कह रहा हूं और ये वृत्त की त्रिज्या है, ये वृत्त की त्रिज्या है आर, तो एक ऐसा चाप, एक ऐसा चाप जो कि आर का है, लंबाई का हो, एक ऐसा आर्क, ठीक है, ये क्या है, आर्क है, ये एक ऐसा आर्क है, ये एक ऐसा आर्क है जो यहां पर एंगल सबस्टेंड कर रहा है यहां सेंटर पर। यहां पर एक आर्क जिसका लंबाई इस वृत्त के त्रिज्या के बराबर है, वो यहां पर एक रेडियन डिग्री बनाता है, यहां पर एक रेडियन डिग्री बनाता है। मतलब एक रेडियन हो गया इस चाप, चाप की लंबाई बटा इसकी त्रिज्या, ठीक है। तो हमेशा एक रेडियन का मतलब क्या है, तो चाप की लंबाई बटा यहां पर त्रिज्या, ठीक है। अब रेडियन मेजरमेंट कैसे निकलता है, तो रेडियन मेजरमेंट का मतलब होता है कि कोई भी एक वृत्त का कोई एक खंड आप ले लें, ठीक है, एक वृत्त है, इस वृत्त का कुछ एक खंड हमने ले लिया, इस खंड का जो लंबाई है, इस खंड की जो लंबाई है डिवाइडेड बाय इसकी जो त्रिज्या है, यही रेडियन मेजरमेंट होता है। तो रेडियन मेजरमेंट का आप डेफिनेशन लिख सकते हैं, क्या होता है कि इस आर्क में, जैसे कि यहां पर मैंने एक वृत्त का छोटा सा पार्ट मैंने काट दिया ए से बी, ठीक है, तो ये ए से बी की जो लंबाई है और डिवाइडेड बाय क्या करोगे, इस वृत्त की जो त्रिज्या है, वही रेडियन मेजरमेंट होता है। तो अगर एक रेडियन की हम बात करें तो एक रेडियन का मतलब यह है कि एक ऐसे वृत्त का छोटा सा एक चाप हम यहां से ले रहे हैं, ये चाप है, और ये जो चाप है यहां पर इसका लंबाई भी आर है और इसका रेडियस भी अगर आर है तो हम क्या कहेंगे, एक रेडियन मेजरमेंट हो गया। क्लियर, यहां तक बात समझ में आ गई। अब देखिए, मैंने पहली बात तो आपको बताई कि पूरा का पूरा एक जो एंगल होता है वो कितना होता है, 360 डिग्री होता है, 360 डिग्री। रेडियन में कितना होगा, तो रेडियन को समझने के लिए आप इस सर्कल को पूरा का पूरा कंप्लीट कर लीजिए। मैंने यहां इस सर्कल को पूरा का पूरा कंप्लीट कर दिया, तो ये पूरा का पूरा क्या है, पूरा का पूरा यहां पर रेडियन मेजरमेंट, इसका कंप्लीट एंगल का रेडियन मेजरमेंट है। अब कंप्लीट एंगल का मतलब कितना हुआ, 360 डिग्री हुआ। डिग्री में देखा जाए तो 360 डिग्री हुआ। अब अगर रेडियन मेजरमेंट आप निकालना चाहते हैं तो डेफिनेशन समझिए। डेफिनेशन क्या कहता है कि इस चाप की लंबाई, अब पूरे कंप्लीट एंगल में जो चाप बना वो कितना बना, यहां से लेकर यहां तक पूरा बना, और यहां से लेकर यहां तक का मतलब होता है सर्कल का सरकमफरेंस, यानी कि उसकी परिधि। और परिधि का फॉर्मूला आप लोग जानते हैं क्या होता है, 2 पाई आर डिवाइडेड बाय क्या कर देंगे, इस सर्कल का त्रिज्या जो कि है आर। तो आर से आर कट गया, मतलब आप ये लिख सकते हैं 2 पाई का मान होता है 360 डिग्री, यानी कि आप लिख सकते हैं पाई रेडियन बराबर होता है 180 डिग्री, 180 डिग्री। यहां तक आप मेरी बात से सहमत हैं? पाई रेडियन का मतलब क्या है, 180 डिग्री।
अब एग्जाम का क्वेश्चन है ये कि एक रेडियन बराबर कितना डिग्री होता है, एक रेडियन बराबर कितना डिग्री होता है, तो ये होता है भाई 180 डिग्री डिवाइडेड बाय पाई। इसका आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। पाई को अप्रोक्सीमेटली कितना ले लेना, 22/7 ले लेना, ठीक है। तो यहाँ 57 पॉइंट कुछ वैल्यू आएगा, 57.27 डिग्री होता है अप्रोक्सीमेटली, ठीक है। तो इस चीज को आप नोट डाउन कर सकते हैं। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। आपको ये समझ में आ गया कि एक रेडियन का मतलब और डिग्री मतलब कि पाई रेडियन बराबर इतना होता है, तो एक रेडियन का वैल्यू हो जाएगा 180 डिग्री डिवाइडेड बाय पाई, ठीक है। तो अगर पाई रेडियन से अगर आपको डिग्री में कन्वर्ट करना है या डिग्री से पाई में कन्वर्ट करना है तो कैसे कन्वर्ट करना है आपको समझ में आने लगा होगा। 180 डिग्री का मान आप पाई डाल देंगे, यानी कि पाई का वैल्यू आप क्या डाल देंगे, 180 डिग्री। इस तरीके से आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अब मैं आपको ले चलता हूं यहां पर वैल्यूज जो होते हैं, साइन 30 डिग्री का वैल्यू क्या होता है, साइन 45 डिग्री का वैल्यू क्या होता है। जैसे कि अगर मैंने यहां पर 30 डिग्री डाल दिया, 30 डिग्री डाल दिया तो इन सबका एक अपना ही रेशियो बन जाता है। अगर मैंने यहां 45 डिग्री डाल दिया तो इन सबका यहां पर एक अपना ही रेशियो बन जाता है, एक अनुपात एक अनुपात रूट टू का। तो जैसे ही मैं यहां पर डिग्री वैल्यू चेंज करूं तो उसके हिसाब से यहां पर वैल्यूज चेंज हो जाते हैं। तो जैसे ही डिग्री फिक्स हो जाएगा तो perpendicular by hypotenuse, base by hypotenuse, perpendicular by base, hypotenuse by perpendicular, इन सब का जो है अनुपात एक ही रहेगा, फिक्स्ड रहेगा, अगर हम यहां पर एंगल को फिक्स कर दें तो, ठीक है। तो चलिए मैं यहां से एक टेबल बनाता हूं, इस टेबल को आप बनाएंगे और इसको टेबल को आपको याद करना है। मैं यहां पर याद करने का तरीका भी बता दूंगा तो आप घबराइएगा बिल्कुल नहीं, ठीक। तो आप टेबल इस तरीके से बनाएंगे, जो जो वैल्यूज मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं, इन सभी चीजों को हम यहाँ पे लिखेंगे अभी। तो सबसे पहली बात यहाँ पर आप लिखेंगे 0 डिग्री, यहां पर मैं थीटा का मान लिख रहा हूं और यहां पे रेशियो लिखूंगा नीचे। तो रेशियो में आपको क्या चाहिए, रेशियो में आपको क्या क्या चाहिए, तो सबसे पहले चाहिए आपको साइन थीटा, दूसरा आपको चाहिए कॉस थीटा, तीसरा आपको चाहिए टेन थीटा, चौथा आपको चाहिए कॉट थीटा, फिर आएगा सेक थीटा, सेक थीटा आएगा यहां पर, और लास्ट में आएगा कोसेक थीटा, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको बांट लेंगे। अब एंगल की मेजरमेंट की मैं बात करता हूं, एंगल के मेजरमेंट की मैं बात करता हूं, उसके बाद फिर मैं आपको ट्रिक भी बताऊंगा कैसे इसको याद रखना है, ठीक है। तो एंगल के मेजरमेंट की हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा कि यहां पर एंगल का मेजरमेंट क्या रहेगा, ठीक। तो एंगल का मेजरमेंट जो है वो 0 डिग्री, 45 डिग्री, 0 डिग्री, 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री, 90 डिग्री, इस पांच वैल्यूज पे आपको सारी चीजें पता होना चाहिए। तो 0 डिग्री तो 0 डिग्री है, ठीक, पहला 0 डिग्री है तो इसमें तो कोई चेंज नहीं होगा। दूसरा आएगा 30 डिग्री, मतलब पाई बाय सिक्स, पाई बाय सिक्स का मतलब क्या होता है 30 डिग्री, क्योंकि देखिए भाई पाई रेडियन का मतलब 180 डिग्री होता है, और अगर पाई बाय सिक्स मैंने लिखा तो एक सौ अस्सी बाय छह हो जाएगा, एक सौ अस्सी बाय छह का मतलब 30 डिग्री, ठीक। 30 डिग्री पर क्या वैल्यू है ये हमें याद रखना है।
इसके बाद आएगा पाई बाय चार, पाई बाय फोर का मतलब 45 डिग्री यानी 45 डिग्री। इसके बाद आएगा पाई बाय तीन, पाई, पाई बाय थ्री मतलब 60 डिग्री। इसके बाद आएगा भाई लास्ट में पाई बाय टू, और पाई बाय टू का वैल्यू अभी देखा भी था थोड़ी देर पहले, 90 डिग्री, 90 डिग्री। क्यों होता है समझ में आ गया होगा आप लोग, क्लियर? यहां तक सा-, समझ में आ गई बातें। चलिए अब यहां से समझना चालू करिए कैसे हम इस चीज को याद रख सकते हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और मैं ट्रिक के जरिए आपको बताऊंगा कैसे याद रखना है, ठीक है। और बहुत सिंपल ट्रिक है, ठीक है। अगर आप इस ट्रिक को याद रखेंगे तो आप कभी भी नहीं भूलेंगे कि साइन थीटा का वैल्यू क्या है, कॉस थीटा का वैल्यू क्या है, टैन थीटा का वैल्यू क्या है, कॉट थीटा का वैल्यू क्या है, कोसेक थीटा और सेक थीटा का वैल्यू क्या है। कभी भी आप भूलेंगे नहीं जो ट्रिक मैं अभी आपको बताने वाला हूं इस ट्रिक के जरिए, ठीक है। चलिए अब समझते हैं यहां पर वैल्यूज को कैसे याद रखना है। सबसे पहले आता है साइन थीटा, फिर कॉस, टैन, कॉट, सेक और कोसेक। तो देखिए जैसे आपने देखा 1 2 3 4 5 वैल्यू है, मैं यहां पर पहले आपको ट्रिक बता देता हूं फिर इसको याद करेंगे। देखिए ट्रिक क्या है कि सिंपली आप क्या करिए, यहां पर लिखना चालू करिए 0 1 2 3 4, ठीक, 0 1 2 3 4 लिख दिया। डिवाइडेड बाय क्या कर देंगे 4, डिवाइडेड बाय क्या कर देंगे 4, डिवाइडेड बाय 4, डिवाइडेड बाय 4, डिवाइडेड बाय 4, डिवाइड कर लिया। तो पहले 0 से लेकर क्या किए 4 तक लिखिए, उन सबको 4 से बांट दिया। अब इनका वर्गमूल ले लेंगे, square root, square root, square root, square root, square root. बताइए भाई कितना आ गया वैल्यू, यही है इसका वैल्यू, यही है इसका वैल्यू। यहां तो 0 आएगा, यहां वन बाय टू आएगा, यहां पे वन बाय रूट टू आएगा, यहां पे रूट थ्री बाय टू आएगा और यहां पे 1 आएगा। क्या आप इसको याद रख सकते हैं? सिंपल ट्रिक है, 0 1 2 3 4 लिख दिया, 4 से सबको बांट दिया और सबका स्क्वायर रूट ले लिया। जो वैल्यू आया साइन का यही वैल्यू होता है, sine 0 degree 0, sine 30 degree आधा, साइन 45 डिग्री का वैल्यू होता है वन बाय रूट टू, साइन 60 डिग्री का वैल्यू रूट थ्री बाय टू होता है और साइन 90 डिग्री का वैल्यू 1 होता है। इस चीज को आप भूलेंगे नहीं, ठीक है। तो जो ट्रिक वाला पार्ट है इसको अब मैं हटा देता हूं। याद रखिएगा ट्रिक कैसा है, इसको कभी भी आपको भूलना नहीं है। बहुत सिंपल तरीका मैंने आपको बताया याद रखने का, ठीक। अब मैं यहां पर केवल वही वैल्यू लिखूंगा जो यहां पर मैंने लिख दिया, ठीक है। कैसे याद रखना है याद हो गया। अब देखिए यहां से कॉस थीटा का वैल्यू क्या है, क्या हमने ये सीखा है शुरुआती तौर पे कि साइन थीटा बराबर कॉस 90 माइनस थीटा होता है और कॉस थीटा बराबर साइन 90 माइनस थीटा होता है। क्या हमने ये चीज सीख लिया? इसी चीज का आपको फायदा उठाना है यहां पर, क्योंकि देखिए हमने देखा किन वैल्यूज की बात कर रहे हैं हम, 0 डिग्री की बात कर रहे हैं, 90 डिग्री की बात कर रहे हैं। तो 0 डिग्री क्या होता है, 90 डिग्री माइनस 0 डिग्री होता है, और 90 डिग्री क्या होता है, 90 डिग्री माइनस 0 डिग्री होता है। मतलब जो यहां पर साइन थीटा है, जो यहां पर साइन थीटा है यानी साइन 0 है, वो यहां कॉस 90 हो जाएगा, और जो यहां पे कॉस 90 है वो यहां पर साइन 0 हो जाएगा। क्या आप इस बात से सहमत हैं? साथ में 30 डिग्री 60 डिग्री दिख रही है, 30 डिग्री होता है 90 डिग्री माइनस 60 डिग्री और 60 डिग्री होता है 90 डिग्री माइनस 30 डिग्री। क्या आप इस बात से सहमत हैं? तो अगर यहां पर साइन, साइन 30 डिग्री जो वैल्यू आया, साइन 30 डिग्री अगर आधा है तो आप यहां आधा लिख देंगे, और यहां साइन 60 डिग्री का वैल्यू था तो यहां रूट थ्री बाई टू लिख देंगे।
अब 45 एक ऐसा वैल्यू है जो 90 डिग्री माइनस 45 करने पर भी उतना आता है, तो जो साइन 45 है वही कॉस 45 रहेगा, वन बाय रूट टू हो जाएगा। कहने का मतलब यह है कि अभी हमने किया तो क्या किया, जो वैल्यू साइन थीटा में हमने लेफ्ट टू राइट लिखा था, जो हमने यहाँ लेफ्ट टू राइट लिखा था, इसी को हमने रिवर्स करके, इसी को हमने रिवर्स करके उल्टा करके यहाँ एक root three by two, one by root two, one by two, zero लिख दिया, ठीक। तो लेफ्ट टू राइट जो था वो राइट टू लेफ्ट हो गया। याद रहेगा इसको, कैसे याद रखना है समझ में आ गया। अब आते हैं टैन थीटा में। टैन थीटा याद कैसे करें, तो देखिए फिर से वापस मैं आपको ले चलता हूँ। क्या हमने ये सीखा था कि टैन थीटा का वैल्यू क्या होता है? टैन थीटा होता है sine theta by cos theta. इस रिजल्ट को आप पकड़ लीजिए। टैन थीटा क्या होता है? Sine theta by cos theta. तो इस चीज को आप पकड़ लीजिए, यहां से आपको ये वैल्यू याद हो जाएगा कि sine divided by cos zero होता है। इन दोनों को डिवाइड करोगे तो one by root three, one by root two, one by root two को डिवाइड करोगे तो वन, और यहाँ रूट थ्री बाई टू और वन बाई टू को डिवाइड करोगे तो रूट थ्री आएगा और यहाँ पे इनफाइनाइट आ जाएगा। क्लियर? अब कॉट थीटा को और टैन थीटा को मैंने दो, दो तरीके से इसको मैंने कनेक्ट किया है। Tan theta cot theta 90 degree minus theta में भी कन्वर्ट हो जाते हैं, साथ ही एक दूसरे के व्युत्क्रम भी होते हैं। मतलब वन बाय जीरो करोगे तो इनफाइनाइट, ये हो जाएगा रूट थ्री, ये वन हो जाएगा, इसका व्युत्क्रम लोगे तो वन बाय रूट थ्री और ये वन बाय इनफाइनाइट करोगे तो यहाँ पर जीरो आ जाएगा। आप इसको लेफ्ट टू राइट जो लिखे थे वही यहाँ पर राइट टू लेफ्ट में लिखा जाएगा, ठीक। सेक थीटा की बात करते हैं। सेक थीटा क्या है? सेक थीटा है कॉस थीटा का व्युत्क्रम। सेक थीटा क्या है? कॉस थीटा का व्युत्क्रम। क्या आप इस चीज से सहमत हैं? हमने क्या लिखा था? सेक थीटा क्या होता है? वन बाय कॉस थीटा, और साइन थीटा क्या होता है? वन बाय, यानी कोसेक थीटा होता है, तो कोसेक थीटा क्या होगा? वन बाय साइन थीटा हो जाएगा। क्लियर? उसी प्रकार अगर आपने एक बार सेक थीटा निकाल दिया और कोसेक थीटा चाहिए तो sec 90 degree minus theta cosec theta होता है। तो बहुत सारे तरीके से आप यहां पर एक बार सेक थीटा निकालेंगे तो कोसेक थीटा जाने के तरीके वो होते हैं। या तो साइन थीटा का आप व्युत्क्रम ले लीजिए, या जो सेक थीटा में वैल्यू आ गया उसको लेफ्ट टू राइट लिख देंगे, क्योंकि कोसेक थीटा क्या है? सेक 90 डिग्री माइनस थीटा। तो सेक थीटा के लिए क्या चाहिए हमें? कॉस थीटा चाहिए जो कि वन है, तो वन का व्युत्क्रम वन होगा। यहाँ रूट थ्री बाई टू है तो यहाँ टू बाई रूट थ्री हो जाएगा, ठीक। और यहाँ पे अगर वन बाई रूट टू है इसका व्युत्क्रम लोगे तो रूट टू हो जाएगा कॉस, कॉस थीटा का। यहाँ पे वन बाई टू है तो यहाँ टू हो जाएगा। अगर यहाँ जीरो है तो वन बाई जीरो इनफाइनाइट हो जाएगा, ठीक है। वन बाई जीरो का वैल्यू इन्फिनिटी होता है। जब कोसेक थीटा चाहिए तो जो चीज आपने सेक थीटा में लेफ्ट टू राइट लिखा उसको यहाँ पर राइट टू लेफ्ट लिख देंगे, मतलब इन्फिनिटी था तो यहाँ इन्फिनिटी आ जाएगा, यहाँ टू था तो यहाँ टू था आ जाएगा, ये root two root two same हो जाएगा दोनों में। यहाँ टू बाई रूट थ्री है तो यहाँ पर भी टू बाई रूट थ्री आ जाएगा, ठीक। ये वन है तो यहाँ पर वन आ जाएगा। क्लियर? यहाँ तक बातें समझ में आ गई? चलिए, आशा करता हूं इसको आपने नोट डाउन कर लिया होगा। अब इसको समझ भी लीजिए और कैसे हमने इसको समझा है और कैसे याद रखा है इस ट्रिक को। केवल आप साइन थीटा वाले ट्रिक को याद रखिए, बाकी चीजों का आप रिलेशंस देख चुके हैं तो बाकी चीजों को इजीली आप कैलकुलेट कर सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वैल्यू पुटिंग जब क्वेश्चन बन जाता है, वैल्यू पुटिंग के ऊपर जब सवाल आता है, ठीक है ना, तो वहां पर आपको सॉल्व नहीं करना होता। इनमें से कुछ वैल्यू ले लीजिए, 30 डिग्री पर, 45 डिग्री पर, 60 डिग्री पर, 0 डिग्री पर, 90 डिग्री पर, और जो क्वेश्चन है वो फटाफट कैलकुलेट हो जाते हैं। सारे क्वेश्चन ऐसे नहीं होते, लेकिन 60% क्वेश्चन Trigonometry में जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, कई बार आपके वैल्यू पुटिंग से सवाल बहुत तेजी से सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए, ये तो मैंने आपको बताया 0 से लेकर 90 डिग्री तक का वैल्यूज, लेकिन क्या एंगल इतना ही होता है? मतलब ये 0 डिग्री तो ठीक था, इसको हम क्या कहते हैं, 0 डिग्री कहते हैं। अब देखिए कुछ चीजों को समझने की कोशिश करना, ये वाला जो एंगल है इसको स्टार्टिंग में जो है इसको हम 0 डिग्री कहते हैं, और हम यहां से एंटी क्लॉकवाइज घूमना चालू करते हैं इस तरीके से। तो पहली बार जब आप यहां 90 डिग्री, क्योंकि आपने यहां पर चार बराबर बराबर हिस्सों में काटा इसको, पहली बार आप जब नब-, 90 डिग्री पहुंचते हैं तो 0 से लेकर 90 डिग्री तक के बीच का जो वैल्यू है इसको हम कहते हैं फर्स्ट क्वाड्रेंट, पहला क्वाड्रेंट है। 90 डिग्री प्लस अस्सी डिग-, एक सौ अस्सी डिग्री, अब ये अब 180 डिग्री बन जाएगा क्योंकि यहाँ पे आपका 90 डिग्री था। एक बार और यहाँ पर आप एक चौथाई कंप्लीट करोगे तो 180 डिग्री पर आओगे, तो ये 90 से 180 डिग्री के बीच का वैल्यू होता है सेकंड क्वाड्रेंट। 180 से यहाँ पर 90 बढ़ोगे तो 270 डिग्री बनेगा, और 270 डिग्री पे फिर से एक बार यहाँ पर जो वैल्यू आया ये वाला क्वाड्रेंट कहलाता है तीसरा क्वाड्रेंट, और यहाँ 270 से बढ़कर यहाँ तक गए तो फिर से 360 डिग्री हो गया, तो जो 360 डिग्री होता है वही आपका 0 डिग्री भी होता है। इसको हम क्या कहते हैं, तो फोर्थ क्वाड्रेंट कहते हैं। तो मैंने आपको अभी केवल और केवल फर्स्ट क्वाड्रेंट का वैल्यू बताया, मतलब कि आपसे मैंने पूछा कि बताइए 45 डिग्री कितना है, साइन 45, तो आप कह दोगे वन बाय रूट टू। लेकिन अगर मैं आपसे ये पूछूं कि बताइए भाई साइन 120 डिग्री का मान क्या है, तो 120 डिग्री तो यहां आ गया, तो अब कैसे किया जाए, 120 डिग्री तो सेकंड क्वाड्रेंट पे आ गया। तो इसको भी ट्रिक के जरिए समझते हैं, और कोई भी एंगल आपसे पूछ ले, जैसे 1080 डिग्री का वैल्यू आपसे पूछ ले तो भी आप बता पाएंगे इस ट्रिक को जानने के बाद। तो चलिए समझते हैं, ये तो पहला फर्स्ट क्वाड्रेंट का हो गया था। अब second quadrant, third quadrant, fourth quadrant या 360 डिग्री से कोई बड़ा एंगल भी आ गया तो भी क्या करना है, सारी चीजें अभी डिस्कस करते हैं। तो पहले आप क्वाड्रेंट बना लीजिए दो इस तरीके से। इसको हम क्या कहते हैं, वाई एक्सिस कहते हैं, इसको हम क्या कहते हैं, एक्स एक्सिस कहते हैं। तो जैसे कि मैंने कहा ये वाला एंगल जो है ये 0 डिग्री होता है, या आप इसी को ही 360 डिग्री भी कह सकते हैं। यहां से आप एंटी क्लॉकवाइज घूमोगे तो पहली बार यहाँ पे 90 डिग्री बनेगा, एक बार और 90 डिग्री घूमेगा तो यहाँ पर जो एंगल बनेगा ये आपका बन जाएगा 180 डिग्री का, ये जो बन जाएगा ये आपका 270 डिग्री का बनेगा, और यहां से वापस आओगे तो 360 डिग्री बन जाएगा। सारे के सारे क्या है, 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री, ये भी 90। अब मैं यहां पर आपको दो रूल बताऊंगा, इन दो रूल को आप याद रखिए और सारे वैल्यूज आप इजीली कैलकुलेट कर पाएंगे इन दो रूल के तहत, ठीक। तो समझिए और इस रूल को याद करने का तरीका भी समझेंगे, ठीक है। यहां पर क्या होता है, ये है फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये है आपका सेकंड क्वाड्रेंट, ये है आपका थर्ड क्वाड्रेंट, ये है आपका फोर्थ क्वाड्रेंट। तो ये जो है सब जो है एक एक व्यक्ति का इलाका है। इलाका कहने का मतलब यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर कोई कोई चीजें ही पॉजिटिव होती है, सारी चीजें पॉजिटिव नहीं होती।
फॉर एग्जाम्पल समझिए, यहाँ पर जो है ऑल फंक्शंस जो है पॉजिटिव होते हैं, ऑल फंक्शंस यहाँ पे पॉजिटिव होते हैं, यानी कि सारे Ratios, चाहे आप साइन थीटा ले लीजिए, कॉस थीटा ले लीजिए, टैन थीटा या कॉट थीटा या कोसेक थीटा या सेक थीटा, सारे पॉजिटिव होते हैं। क्या आपको यहाँ पर कोई वैल्यू नेगेटिव दिखाई दे रहा है? ये जीरो डिग्री से नब्बे डिग्री के बीच में क्या आपको कोई भी वैल्यू नेगेटिव दिखाई दिया, ऋणात्मक नहीं दिखाई दिया? तो पहला जो है जीरो डिग्री से नब्बे डिग्री के बीच में सारे Ratios, चाहे वो साइन हो, कॉस हो, टैन हो, कॉट हो, सेक हो, कोसेक हो, सारे के सारे पॉजिटिव होते हैं। जैसे ही आप सेकंड क्वाड्रेंट में आओगे, एक क्वाड्रेंट आगे बढ़ गए तो यहाँ पर जो है केवल और केवल साइन थीटा पॉजिटिव होता है, साइन थीटा पॉजिटिव होता है। साइन के साथ साथ आपको समझना होगा साइन किसमें कन्वर्ट हो जाता है भाई, तो साइन कन्वर्ट हो जाता है कोसेक में। साइन और कोसेक, देखिए इसको याद रखिएगा, अगर मैंने साइन कह दिया तो साइन के साथ आ जाएगा कोसेक, जैसे ही मैंने कॉस कहा तो कॉस के साथ आ जाएगा सेक, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के व्युत्क्रम है। तो अगर ये नेगेटिव है तो बताइए भाई क्या कोसेक पॉजिटिव हो सकता है? क्योंकि sine theta one by cosec theta होता है, cosec theta one by sine theta होता है। तो जैसे ही ये पॉजिटिव हो गया तो ये भी पॉजिटिव होना ही पड़ेगा, दूसरा कोई चारा नहीं। अगर कॉस थीटा पॉजिटिव हो गया तो कॉस थीटा के साथ सेक थीटा पॉजिटिव होगा ही होगा, टैन थीटा पॉजिटिव हो गया तो टैन थीटा के साथ साथ कॉट थीटा पॉजिटिव होगा ही होगा, ठीक है, धनात्मक होंगे। तो दूसरा जो क्वाड्रेंट है किसका इलाका है, तो भाई साइन का इलाका है, और साइन का इलाका है तो साइन के साथ यहाँ कोसेक भी आ जाएगा, क्योंकि वन बाय साइन जो है कोसेक होता है। ठीक, पहले नोट डाउन करिए, फिर यहाँ पर मैं ट्रिक बताऊँगा। अब तीसरा जो क्वाड्रेंट है, ये तीसरा इलाका किसका है, तो टैन का इलाका है। टैन, और टैन का व्युत्क्रम क्या होता है, कॉट होता है, तो टैन के साथ कॉट ऑटोमेटिकली आ जाएगा। ठीक, लास्ट वाला जो इलाका है ये फोर्थ क्वाड्रेंट, ये किसका है, कॉस, और कॉस जब आ गया तो कॉस के साथ सेक ऑटोमेटिक आना अनिवार्य है। ठीक, अब देखिए याद कैसे करें, तो जब याद करने की बात आती है तो मैं यहाँ पर एक स्टेटमेंट अभी लिखूँगा, इस स्टेटमेंट के जरिए आपको याद हो जाएगा। ठीक, स्टेटमेंट बड़ा सिंपल है, आप इसको लिखेंगे add sugar to tea, add sugar to coffee, sorry coffee लिखेंगे। तो किसमें शक्कर डाल रहे हैं हम लोग, डाल रहे हैं शक्कर कॉफी में। इस स्टेटमेंट को अगर आप याद रख सकते हैं, ऐड शुगर टू कॉफी, अगर आप इस स्टेटमेंट को याद रख सकते हैं तो आप देखिए इस स्टेटमेंट में चार शब्द हैं और चारों शब्द के पहले अक्षर को देखिए। पहला लेटर यहाँ पे क्या है, ए है, यहाँ पे क्या है तो एस है, यहाँ पर क्या है तो टी है, और यहाँ पर क्या है तो सी है। मैंने कहा यहाँ पर ऑल साइंस पॉजिटिव होते हैं, तो पहले ए है तो ऑल साइंस पहले वाले क्वाड्रेंट में, फर्स्ट क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होंगे। दूसरे क्वाड्रेंट में जैसे ही आए तो यहाँ एस लिखा हुआ है, तो मैंने कहा साइन, और साइन के साथ जो है साइन, साइन का व्युत्क्रम यानी कि कोसेक भी पॉजिटिव होता है, तो साइन और कोसेक दोनों पॉजिटिव हो गए। तीसरे शब्द की बात करें तो टू है, और टू में आप देख पा रहे हैं यहाँ पर टी लगा हुआ है, तो टी किसका होता है, टैन थीटा का होता है। और तीसरे क्वाड्रेंट के जब बात करेंगे तो यहाँ पर टैन के साथ कॉट जो है ये पॉजिटिव हो जाएगा। चौथे क्वाड्रेंट में आएँगे तो यहाँ सी है, सी का मतलब कॉस, कॉस के साथ जो है सेक जो है पॉजिटिव हो जाता है, तो चौथे क्वाड्रेंट में क्या है, कॉस और सेक पॉजिटिव। ठीक, पहला रूल क्लियर हो गया, कौन से क्वाड्रेंट में कौन पॉजिटिव होता है।
चलिए अब आते हैं सेकेंड रूल पे। सेकेंड रूल पे आते हैं और इस रूल के बाद हम जाएँगे डायरेक्ट इसके एग्जाम्पल्स पे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर देखिए, इसको हम क्या कहते हैं, वाई एक्सिस। ये पॉजिटिव वाई एक्सिस कहलाता है, ये नेगेटिव वाई एक्सिस कहलाता है, ये कहलाता है एक्स एक्सिस पॉजिटिव, ये कहलाता है एक्स एक्सिस नेगेटिव, ठीक है। तो ये एक्सिस जो है इसको हम हॉरिजॉन्टल वर्टिकल एक्सिस में, ये आपका एक्स एक्सिस कहलाता है, ये आपका वाई एक्सिस कहलाता है। उसमें भी ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, यहाँ पर ऊपर वाला पॉजिटिव, नीचे वाला नेगेटिव। तो ये एक्स एक्सिस क्या रिप्रेजेंट करता है, एक्स एक्सिस रिप्रेजेंट करता है 0, 180 डिग्री और 360 डिग्री को, ठीक है। तो एक्स एक्सिस का एक रूल है, साथ में इस वाई एक्सिस का एक और रूल है। तो दोनों रूल को समझ के रखिए। जब भी हम यहाँ पर वाई एक्सिस के इर्द गिर्द यानी कि 90 डिग्री प्लस थीटा या 90 डिग्री माइनस थीटा में इसको चेंज करें, या 270 डिग्री प्लस थीटा या 270 डिग्री माइनस थीटा में इसको चेंज करें, तो यहाँ पर जो Ratios हैं वो एक दूसरे में बदल जाती है। किस तरीके से बदलती है उसको समझिए। मतलब समझिए, मैं ये कहना चाह रहा हूं 90 डिग्री प्लस माइनस थीटा में और 270 डिग्री प्लस माइनस थीटा में, यानी हम बात कर रहे हैं वाई एक्सिस के टर्म्स में, यानी कि वाई एक्सिस के टर्म्स में, ये वाई एक्सिस है, इसके टर्म्स में हम बात कर रहे हैं। जब भी हम इसमें कोई चेंज करें Angles को, तो यहाँ पर साइन फंक्शन जो है वो कॉस में कन्वर्ट हो जाता है और कॉस फंक्शन जो है ये साइन में कन्वर्ट हो जाता है। यहाँ तक क्लियर। साथ में टेन फंक्शन जो है, टेन थीटा जो होता है ये आपका कॉट में कन्वर्ट हो जाता है, कॉट थीटा जो है वो आपका टेन में कन्वर्ट हो जाता है। तीसरे वाले की बात करें तो यहाँ पर आपका साइन कॉस हो गया, टेन कॉट हो गया, इसके बाद क्या बच गया, इसके बाद बचा तो एक लास्ट और जो कि होता है कोसेक और सेक, ठीक है, कोसेक और सेक। तो कोसेक सेक भी आपस में चेंज हो जाते हैं, यानी कि अगर कोसेक दिया है तो कोसेक थीटा जो है किसमें चेंज हो जाएगा, आ, सेक में, और सेक थीटा जो है किसमें चेंज हो जाएगा, कोसेक में। यहां तक क्लियर है सारी चीजें, यहां तक क्लियर। अब आते हैं भाई यहां पर एक्स एक्सिस की बात कर लेते हैं। तो जीरो डिग्री है, यहां पर 180 डिग्री, यहां 360 डिग्री। तो जीरो डिग्री के साथ जब भी हम प्लस माइनस थीटा कर लें, या 180 डिग्री के साथ यदि हम प्लस माइनस थीटा कर लें, या हम यहां पर 360 डिग्री के साथ हम प्लस माइनस थीटा कर लें, ऐसे कंडीशंस में नो फंक्शंस चेंज होगा, नो चेंज इन Ratios. यानी कि जो साइन थीटा है वो साइन थीटा में रहेगा, जो कॉस थीटा है कॉस थीटा में रहेगा, जो टेन थीटा है वो टेन थीटा में ही रहेगा, जो कॉट थीटा है वो कॉट में रहेगा, और जो सेक है वो सेक में रहेगा, कोसेक जो है वो कोसेक में ही रहेगा, कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। अब ये दोनों रूल को आपको याद रखना है, इतना ही बस आपको याद रखना है, ये रूल और ये रूल। इन दोनों रूल के तहत आपसे कोई भी वैल्यू पूछ ले आप निकाल सकते हैं। जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा था साइन 120 डिग्री अगर आपसे पूछे तो कैसे निकालोगे, तो आइए चर्चा करते हैं। इन दो रूल्स को आपको याद रखना है। जैसे कि सपोज करिए कि साइन 120 डिग्री मुझे निकालना है, साइन 120 डिग्री। अब आप मुझे बताइए 120 डिग्री देखते साथ आपको समझ में आना चाहिए कौन सा क्वाड्रेंट है, तो सेकंड क्वाड्रेंट है, क्योंकि 120 डिग्री जो है कहां से कहां तक लाई करता है, ये 90 डिग्री से तो बड़ा है, लेकिन 180 डिग्री से छोटा है। तो आप बताइए कि 120 डिग्री कहाँ आएगा? ये 90 डिग्री यहाँ पर है, 180 डिग्री यहाँ पर है, तो 90 डिग्री से 180 डिग्री के बीच में, इसका मतलब सेकेंड क्वाड्रेंट। सेकेंड क्वाड्रेंट की बात करें तो क्या पॉजिटिव है भाई? तो शुगर यानी एस यानी साइन और कोसेक पॉजिटिव है, यानी यहाँ अंतिम में जो भी वैल्यू आएगा साइन 120 डिग्री है तो साइन 120 डिग्री क्या होगा? हमेशा पॉजिटिव होगा, पहला रूल, ठीक है। यानी हमने ये बता दिया कि ये जो है ये यहाँ पर एक धनात्मक अंक होगा, ये ऋणात्मक नहीं होगा, हमेशा क्या वैल्यू आएगा? तो पॉजिटिव वैल्यू आएगा। यहाँ तक क्लियर है चीजें? चलिए अब हम आते हैं सेकेंड पॉइंट पे कि अब इसका वैल्यू निकालें तो कैसे निकालें। तो सेकेंड क्वाड्रेंट की अगर हमने बात की, सेकेंड क्वाड्रेंट जो है 90 डिग्री प्लस थीटा भी हो सकता है, 180 डिग्री माइनस थीटा भी हो सकता है। आपको जो पसंद आ रहा है उस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं। तो मैं दोनों तरीके से आपको बताऊंगा, लेकिन एग्जाम में आप यहां पर दोनों तरीके मत करिएगा। यहां केवल मैं एक्सप्लेनेशन के तौर पे लग-, बताऊंगा आपको कि इसको 90 डिग्री प्लस 30 डिग्री करेंगे तो भी 120 डिग्री होता है, 180 डिग्री माइनस 60 डिग्री करोगे तो भी 120 डिग्री ही होता है, और दोनों से कोई फर्क नहीं पड़ता, आपका उत्तर सेम आएगा दोनों कंडीशंस में। तो देखिए समझिए इसको, जैसे आपने देखा साइन 120 डिग्री, तो एक बच्चा कहेगा सर ये तो साइन 90 डिग्री प्लस 30 डिग्री जैसा लिख रहा है, है कि नहीं? तो ये तो ऐसा भी लिख सकता है। कोई दूसरा बच्चा कहेगा सर इसको तो ऐसा भी लिख सकते थे ना, साइन 180 डिग्री माइनस का 60 डिग्री। तो आप चाहे इसको सेकेंड क्वाड्रेंट वाले वैल्यू को 90 डिग्री प्लस थीटा के टर्म्स में लिखें या 180 डिग्री माइनस थीटा के टर्म्स में लिखें, बात एक ही है। इससे भी सेम उत्तर आएगा, इससे भी सेम उत्तर आएगा। कैसे, उसको समझिए। देखिए अब रूल याद करिए कि 90 डिग्री प्लस माइनस थीटा में होता क्या है। 90 डिग्री का मतलब वाई एक्सिस, और 90 डिग्री के बारे में मैंने आपको क्या बता के रखा है कि 90 डिग्री प्लस माइनस थीटा में साइन फंक्शन कॉस में कन्वर्ट हो जाता है। साइन अगर कॉस में कन्वर्ट हो जाता है, सा-, ठीक है। साथ ही साथ अगर 180 डिग्री प्लस माइनस थीटा में अगर आप लिखो, जो कि आपका एक्स एक्सिस है, इसमें कोई चेंज नहीं, मतलब साइन साइन में रहेगा, ठीक। तो इस चीज का हम यहां पर इस रूल का फायदा यहां पर उठाएंगे। जैसे कि आपने देखा 90 डिग्री प्लस थीटा, तो आपको क्या कर देना है, यहां पर कॉस लगा देना है, क्योंकि कॉस बन जाता है। 90 डिग्री प्लस का मतलब साइन फंक्शन कॉस में कन्वर्ट हो जाएगा और ये 30 डिग्री होगा। 90 डिग्री को आप भूल जाना। तो यहां जो थीटा था बस इसी पे ध्यान देंगे, साइन फंक्शन 90 डिग्री प्लस 30 है तो यहां पर कॉस 30 डिग्री हो जाएगा। साथ में साइन जो 180 डिग्री माइनस 60 है, अब 180 डिग्री प्लस माइनस थीटा में फंक्शन चेंज नहीं होता, मतलब यहां आपको क्या लिखना है तो साइन एक सौ, साइन 60 डिग्री लिखना है। यहां तक क्लियर है। अब आप मुझे बताइए कॉस 30 डिग्री का मतलब क्या होता है और साइन 60 डिग्री का मतलब होता है। चाहे आप कॉस 30 डिग्री का वैल्यू ले, ले लीजिए, चाहे आप साइन 60 डिग्री का वैल्यू ले लीजिए, दोनों का वैल्यू क्या होता है, रूट थ्री बाई टू होता है, ठीक। देखिए टेबल, टेबल हमने बना के रखा है। चाहे आप यहां से साइन 60 डिग्री ले लीजिए रूट थ्री बाई टू, चाहे आप कॉस 30 डिग्री ले लीजिए रूट थ्री बाई टू होता है, तो दोनों में उत्तर तो सेम ही आ रहा है, चाहे आप यहां पर कॉस 30 डिग्री लीजिए या साइन 60। तो ये कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपने साइन 90 डिग्री प्लस 30 से सॉल्व किया या साइन 180 डिग्री माइनस 60 से सॉल्व किया, जो आपको आसान लग रहा है उसको आप लीजिए और दोनों से उत्तर सेम आएगा।
क्लियर है, रूल समझ में आ गया। तो कोई भी एंगल आपसे पूछे आप इजीली इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। 360 डिग्री के बाद, 360 डिग्री के बाद साइकिल रिपीट होता है, यानी कि अगर मैंने 390 डिग्री लिखा, ठीक है, 390 डिग्री यदि मैंने लिखा 390 डिग्री, तो 390 डिग्री का मतलब क्या हो जाएगा, ये 30 डिग्री के बराबर ही होगा, क्योंकि ये क्या है, ये है भाई 360 डिग्री प्लस 30 डिग्री। और अभी अभी मैंने आपको बताया था कि 360 डिग्री और 0 डिग्री का मतलब सेम होता है। साइकिल अगर आप देखेंगे तो 0 डिग्री वहीं बनता है जहां पे 360 डिग्री बना, मतलब एक साइकिल पूरा कंप्लीट हो गया तो वापस ये यहां पर आ जाएगा, 0 डिग्री पर जाकर 360 डिग्री कैंसिल आउट हो जाएगा, यानी जो 360 है वही 0 है। 0 के बाद साइकिल रिपीट होता है, ठीक। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। चलिए अब एक दो एग्जाम्पल के जरिए इसको समझते हैं, इसका वैल्यूज कुछ एग्जाम्पल्स मैं यहाँ पर लिखता हूँ, इसका वैल्यूज आप बताएंगे कितना आएगा, ठीक। चलिए बताइए भाई इसका वैल्यू क्या आएगा, टेन 690 डिग्री का वैल्यू, ठीक, इसका वैल्यू आपको बताना है। अब आप बताएंगे यहां से कॉस 225 डिग्री का वैल्यू कितना होगा, और एक और वैल्यू लिख लेते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं लिखूं यहां पर, ठीक है, इसका वैल्यू बताइए कि ये कितना आएगा। टेन हो गया, कॉस हो गया, कोसेक का वैल्यू बताइए। कोसेक में आप बताएंगे कितना वैल्यू, तो यहां पे मैं लिख लेता हूं 240 डिग्री का वैल्यू, ठीक, 240 डिग्री का। तो तीन एग्जांपल मैंने लिखा है। अब देखिए 690 डिग्री देखते साथ आपको समझ में आना चाहिए कि वैल्यू यहां पर जो है 790 डिग्री, 720 डिग्री माइनस 30 डिग्री हुआ है, और 730 तो जीरो हो जाएगा क्योंकि ये 360 का मल्टीपल है, 360 का गुणज है। तो 360 360 दो बार हुआ, मतलब वैल्यू कैंसिल आउट हो गया, मतलब ये क्या है, तो tan माइनस का 30 डिग्री है, और माइनस 30 डिग्री का मतलब क्या, आपने यहां पर 0 डिग्री में 30 डिग्री माइनस किया, आपने क्या किया, 0 डिग्री में 30 डिग्री माइनस किया, करेक्ट, माइनस 30 का मतलब यही हुआ। तो आप कौन से क्वाड्रेंट की बात कर रहे हैं, आप यहां पर चौथे क्वाड्रेंट की बात कर रहे हैं, और फोर्थ क्वाड्रेंट में 0 डिग्री माइनस इतना, मतलब 0 डिग्री माइनस इतना, यहां पर कॉस और सेक पॉजिटिव होता है, यानी डेफिनेटली ये जो वैल्यू है नेगेटिव आएगा। और नेगेटिव कितना, नेगेटिव कितना आएगा, तो tan 30 डिग्री आएगा, क्योंकि 0 डिग्री प्लस थीटा या माइनस थीटा में वैल्यू चेंज नहीं होता, और tan 30 डिग्री का वैल्यू होता है एक बटा रूट थ्री, तो ये हो जाएगा minus of one by root three. कितने लोगों का minus one by root three आ रहा है, आप सभी का उत्तर सही है, ठीक। 225 डिग्री देखते साथ क्या समझ में आ रहा है कि मैं इसे लिख सकता हूं कॉस ऑफ 180 डिग्री प्लस 45 डिग्री, 45 डिग्री, ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं। 180 डिग्री प्लस 45 डिग्री करने का मतलब हम जा रहे हैं तीसरे क्वाड्रेंट में, थर्ड क्वाड्रेंट में, और थर्ड क्वाड्रेंट में पॉजिटिव क्या होता है, टैन और कॉट, तो ये तो कॉस है, मतलब ये नेगेटिव होगा। और साथ ही साथ अगर आपने देखा कि 180 डिग्री में प्लस माइनस हो रहा है, 180 डिग्री में प्लस माइनस हो रहा है, तो वैल्यू सेम रहेगा, कॉस 45 होगा, और कॉस 45 का वैल्यू वन बाय रूट टू होता है, तो minus one by root two इसका वैल्यू हो जाएगा। यहां तक क्लियर। कोसेक ऑफ 240 डिग्री, तो देखिए इसको मैं लिख सकता हूं कोसेक 270 डिग्री माइनस 30 डिग्री, कोसेक 270 माइनस 30 डिग्री इसको हम लिख सकते हैं, क्योंकि यहां पर 240 जो है 270 में 30 कम है, और 270 माइनस 30 डिग्री लिखने पर आपको समझ में आ जाएगा कि ये हम डिस्कस कर रहे हैं तीसरे क्वाड्रेंट। तो एक बार फिर से थर्ड क्वाड्रेंट आ गया। थर्ड क्वाड्रेंट में क्या पॉजिटिव होता है? थर्ड क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है टैन और कॉट। टैन और कॉट के अलावा सारे नेगेटिव होते हैं, मतलब ये अगर है तो ये तो नेगेटिव होगा, लेकिन नेगेटिव में आपको समझना है कि ये 270 है, मतलब वाई एक्सिस है, वाई एक्सिस में कोसेक फंक्शन चेंज हो जाता है सेक में, मतलब ये हो जाएगा सेक 30 डिग्री बराबर। और जैसे ही आपने देखा सेक 30 डिग्री, तो सेक 30 डिग्री का मान क्या होता है? सेक 30 डिग्री का वैल्यू हो जाता है दो बटा रूट थ्री, क्योंकि कॉस 30 डिग्री का वैल्यू हमने देखा था रूट थ्री बाई टू होता है और सेक होता है कॉस का व्युत्क्रम, तो ये हो जाएगा दो बटा रूट थ्री, लेकिन साथ में माइनस भी रहेगा क्योंकि हम थर्ड क्वाड्रेंट में, और थर्ड क्वाड्रेंट में टेन पॉजिटिव होता है, ये तो कोसेक है। क्या यहां तक आपको मेरी बातें समझ में आ गई? ठीक है, चलिए अब यहां से हम चलते हैं सवालों पर। ठीक है, ये तो कुछ थ्योरी पार्ट है और Trigonometry में थ्योरी समझना बहुत जरूरी है, लेकिन मैंने यहां पर आपको थ्योरी के साथ साथ उस थ्योरी को याद कैसे रखें ये भी हमने डिस्कस किया, ना सिर्फ वैल्यूज में बल्कि यहां पर जो चेंज करना है हमें उसमें भी हमने कुछ tricks के जरिए इसको याद रखे। तो आशा करता हूं ये सारे tricks जो है और फॉर्मूलाज जो है किस तरीके से इसे यूज करना है ये आपको याद रहेंगे। अब मैं लेके चलता हूं आपको सवालों पर और सवाल सॉल्व करेंगे, ठीक है, और देखते हैं आपके एग्जाम में किस तरीके के पैटर्न के क्वेश्चंस आते हैं। ठीक, चलिए पहला सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर, साइन 630 degree plus A plus cos A का मान क्या है आपको बताना है। देखिए उत्तर जब आप देखेंगे, आंसर्स जैसी आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा यहां पर तो ए है ही नहीं, तो मैं क्या करूंगा भाई, यहां पर ए का मान डाल दूंगा जीरो डिग्री, ए का वैल्यू डाल देंगे जीरो डिग्री। जब भी साइन और कॉस के ऊपर क्वेश्चन बन गया तो 90% केसेस में जीरो डिग्री या नब्बे, नब्बे डिग्री में वैल्यू सेटिस्फाई हो जाता है, सॉल्व हो जाता है। जैसे ही मैं इसको जीरो डिग्री डालूं, ज्यादा आसान होगा कि 90 डिग्री डाल दें, ठीक है, क्यों? क्योंकि देखिए 90 डिग्री में जो है दोनों कॉस भी जीरो हो जाएगा, 90 डिग्री में ये जीरो हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये कॉस 90 बन गया तो ये क्या हो गया कॉस 90 डिग्री, और ये क्या है भाई, ये है साइन 630 प्लस 90 तो 720 डिग्री आ गया, तो ये तो कॉस 90 तो जीरो होता है, और ये क्या है भाई, ये साइन 720 है, मतलब साइन जीरो डिग्री के बराबर ही होगा, क्योंकि 720 कुछ और नहीं होता है, दो गुने 360, तो 360 डिग्री का मतलब दो बार पूरा सर्कल कंप्लीट करके वापस जीरो डिग्री पे आ गया, तो साइन जीरो डिग्री जो है ये जीरो हो जाएगा, ठीक, ये जीरो हो जाएगा, यानी सी जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर, यहां तक बातें समझ में आ गई? चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां से बताइए भाई इसका वैल्यू क्या है, चार बटे तीन cot square pi by three का मतलब तीस डिग्री, तीन कॉस स्क्वायर एक सौ पचास डिग्री माइनस चार कोसेक स्क्वायर पैंतालीस डिग्री प्लस आठ साइन पाई बाय टू का मान क्या है आपको बताना है। तो देखिए पाई का मतलब सिंपल चीज है, पाई का मतलब क्या है 180 डिग्री, पाई का मतलब क्या होता है 180 डिग्री। तो कहीं कहीं पर एंगल डिग्री पे दिया है, कहीं कहीं पर रेडियन मेजर पे दिया है, तो दोनों चीजें आपको पता होना चाहिए। रेडियन मेजर का वैल्यू भी आपको पता होना चाहिए और डिग्री मेजरमेंट भी आपको पता होना चाहिए। तो चलिए सॉल्व करते हैं। ये पाई बाय सिक्स का मतलब क्या होता है? पाई बाय सिक्स का मतलब होता है थर्टी डिग्रीज, थर्टी डिग्रीज, ठीक। तो जैसे ही तीस डिग्री दिखा सॉल्व करना चालू करिए। चार बटा तीन था, इसका स्क्वायर है। अब कॉट तीस डिग्री होता है रूट थ्री, रूट थ्री का स्क्वायर हो जाएगा, ये रूट थ्री का स्क्वायर हो जाएगा क्योंकि यहाँ स्क्वायर है, ठीक। प्लस तीन इंटू कॉस एक डेढ़ सौ, कॉस वन फिफ्टी का मतलब क्या होता है भाई? ये होता है कॉस ऑफ वन एट्टी माइनस तीस। कॉस वन एट्टी माइनस तीस का मतलब माइनस कॉस तीस हो जाएगा क्योंकि हम सेकेंड क्वाड्रेंट की बात कर रहे हैं और सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉस नेगेटिव होता है, मतलब ये कितना हो गया minus of root three by two, minus root three by two. एक बार और यहाँ नेगेटिव वैल्यू है तो माइनस से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, minus root three by two जब आप करोगे इसका स्क्वायर लेना है तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वैल्यू पॉजिटिव आ रहा है कि नेगेटिव आ रहा है, बस आपका वैल्यू जो है वो सही होना चाहिए, ठीक है। तो minus root three by two का होल स्क्वायर माइनस ऑफ चार इंटू कोसेक ले लो या कॉट सेक ले लो, 45 डिग्री पे दोनों रूट टू होते हैं और रूट टू का आपको करना है स्क्वायर, ठीक। प्लस लास्ट में है भाई आठ और आठ के साथ साइन पाई बाय टू है, पाई बाय टू का मतलब 90 डिग्री होता है और 90 डिग्री पे साइन 90 एक हो जाएगा, तो ये वन हो गया, ठीक। सॉल्व कर लीजिए, बताइए कितना आएगा। देखिए यहां से अगर आप इसको सॉल्व करें, तीन रूट थ्री स्क्वायर को काट देगा तो चार आ रहा है, ठीक। प्लस तीन इंटू तीन यानी नौ बटा दो हो गया ये, सॉरी नौ बटा चार हो जाएगा ये, नौ बटा चार माइनस ऑफ चार इंटू ये भी आपका दो बन गया, मतलब आठ हो गया, मतलब माइनस का आठ प्लस का आठ आगे है तो आठ और आठ तो कट गए, ठीक। तो कितना वैल्यू आ गया, चार प्लस नौ बटा चार, एलसीएम दोनों का हो जाएगा यहाँ पर चार, चार यहाँ पे जाएगा तो सोलह प्लस नौ आ रहा है, सोलह प्लस नौ करने पर आ जाएगा twenty five divided by four, twenty five divided by four, यानी ए जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर, यहाँ तक बातें समझ में आ गई। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के ऊपर, SSC के एग्जाम में प्रीलिम्स में फेवरेट क्वेश्चन है ये वाला, ठीक है। इस तरीके के क्वेश्चन को रिप्रेजेंट करने के बहुत सारे तरीके हैं, ठीक। जैसे सेक और यहाँ कोसेक बन गया, ऐसे ही अलग-अलग पेयर्स हैं, उस तरीके के पेयर को पहले मैं डिस्कस कर लेता हूं आपके साथ। करना क्या है यहाँ पर, कुछ नहीं करना है। ये जो फोर थीटा दिख रहा है और यहाँ थीटा प्लस बीस डिग्री दिख रहा है, इसको जोड़ देंगे। Four theta plus theta plus बीस डिग्री को जोड़ देना है, इक्वल टू नब्बे डिग्री कर देना है, ठीक। मतलब कितना हो गया, फोर थीटा प्लस थीटा कितना हो गया, फाइव थीटा हो गया। और ये बीस डिग्री दूसरी तरफ जाएगा तो कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा सत्तर डिग्री। और थीटा बराबर कितना हो गया, पांच से काटोगे तो यहाँ चौदह आएगा, यानी थीटा का वैल्यू हो गया चौदह डिग्री, ठीक। बस इतना ही करना है, यही आपका सोल्यूशन है। ऐसा कब कब करना है इसके बारे में मैं थोड़ा सा डिस्कशन कर जाता, कर लेता हूं। जब सेक और कोसेक है तब ऐसा करना है, ठीक। और साइन कॉस में भी ऐसा करना है, टेन कॉट में भी ऐसा करना है, कहां कहां पे हमको ये यूज करना है इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। ऐसा क्यों हो रहा है ये भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है।
देखिए ये हमने डिस्कस किया था स्टार्टिंग में, ये हमने डिस्कस करके रखा है कि साइन थीटा बराबर होता है कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा या कॉस थीटा बराबर होता है साइन 90 डिग्री माइनस थीटा। हमने ये भी डिस्कस किया है कि साइन थीटा बराबर होता है कोसेक 90 डिग्री माइनस थीटा और कोसेक थीटा बराबर होता है सेक 90 डिग्री माइनस थीटा। हमने ये भी डिस्कस किया है कि टैन थीटा बराबर होता है कॉट 90 माइनस थीटा और कॉट थीटा बराबर होता है tan 90 degree minus theta. ये सारी चीजें हमने डिस्कस करके रखा हुआ है। इन्हीं कुछ एक्सप्रेशंस को देखकर आपको ये समझना है, ठीक है, कि यहां से अगर मैं इस वैल्यू को, इस वैल्यू को अगर मैं मान लूं कि ये वाला वैल्यू जो है ये थीटा वन है, ठीक, और ये जो वैल्यू है ये थीटा टू है, तो कहीं से भी आप देखेंगे कि थीटा वन प्लस थीटा टू का वैल्यू कितना आ रहा है, किसी भी एक्सप्रेशन से आप निकाल लीजिए। तो यहां पर तो थीटा है प्लस इन दोनों को यदि मैं जोड़ूं तो कितना आ रहा है, 90 डिग्री माइनस थीटा आ रहा है, तो थीटा से थीटा कट गया, वैल्यू कितना आ गया, 90 डिग्री आ गया। मतलब कि ये जो थीटा वन है प्लस थीटा टू है, इसका मान कितना होता है, 90 डिग्री होता है, ठीक। कहां कहां पर होता है, तो यहां सारे सारी जगह पे होता है, जब साइन थीटा बराबर कॉस थीटा हो जाए या कॉस थीटा बराबर साइन थीटा वन हो जाए, इस तरीके से, ठीक। तो थोड़ा सा यहां पर आप रिजल्ट्स को नोट डाउन करके रख लीजिए, कहां कहां पे हमें ये चीज अप्लाई करना है, इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। तो सबसे पहली बात, ठीक, थीटा वन और थीटा टू दो कोण है, अगर दिया हुआ है, ठीक है, यदि हमें दिया हुआ है कि साइन थीटा वन बराबर है कॉस थीटा टू, या हमें दिया हुआ है टेन थीटा वन बराबर है कॉट थीटा टू, या हमें दिया हुआ है सेक थीटा वन बराबर है कॉस कोसेक थीटा टू, यहां तक क्लियर है। अब देखिए इसमें से कुछ और एक्सप्रेशंस को आप याद रखेंगे, ठीक है। जैसे कि देखिए इस कॉस थीटा टू को दूसरे तरफ ले जाऊं, इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करना। साइन थीटा वन है, यदि मैं इज इक्वल टू वन करके इस कॉस थीटा टू को दूसरे तरफ ले जाऊं तो मल्टीप्लीकेशन में one by cos theta two होगा कि नहीं होगा? क्या आप मुझसे मेरी इस बात से सहमत हैं? और one by cos theta two का मतलब होता है सेक थीटा टू, यानी ऐसा भी दिया जा सकता है कि साइन थीटा वन में क्या मल्टीप्लाइड है, सेक थीटा टू मल्टीप्लाइड है, ठीक, इज इक्वल टू वन। तो ये जो स्टेटमेंट है और ये जो स्टेटमेंट है ये हूबहू सेम बात कह रहा है, कुछ नई बात नहीं कहा, बस कॉस थीटा को उठा के इसने यहाँ पे कर दिया और one by cos theta two बराबर होता है सेक थीटा टू, तो यहाँ पर इसने sine theta one into sec theta two बराबर कर दिया वन, ठीक है। तो इस तरीके से भी इसका एक्सप्रेशन हो सकता है, मतलब या तो ऐसा लिखा हो या तो ऐसा दिया होगा कि sine theta one multiplied by sec theta two. ऐसा और कहां पे हो सकता है, ऐसा ऐसा भी किया जा सकता था कि साइन थीटा वन को दूसरे तरफ भेज दे और लिखेगा cosec theta one multiplied by cos theta two is equal to one, ऐसा भी लिखा जा सकता था। या फिर देखिए यहां तक समझ में आ गया। इसके बाद देखिए अब यहां से इस tan थीटा वन को दूसरे तरफ ले जाए या कॉट थीटा टू को दूसरे तरफ ले जाए, जैसे कॉट थीटा को यहां ले गया तो लिखा जाएगा tan theta one multiplied by tan theta two बराबर होता है कितना, अगेन वन। ये tan थीटा वन को दूसरे तरफ ले गया तो आ जाएगा cot theta one multiplied by cot theta two.
इन सभी प्रश्नों में कोई भी प्रश्न आपको दे दिया गया कि साइन थीटा वन बराबर कॉस थीटा टू है, या टेन थीटा वन बराबर कॉट थीटा टू है, या सेक थीटा वन बराबर कोसेक थीटा टू है, या sine theta one into sec theta two बराबर one, cosec theta one into cos theta two बराबर one, tan theta one into tan theta two बराबर वन, या cot theta one into cot theta two बराबर वन। इनमें से कोई भी चीज आपको एग्जाम में दे दिया जाए इन सभी एक्सप्रेशन में से, तो एक चीज, एक रिजल्ट आपको जो अप्लाई करना है, सभी में आपको अप्लाई करना है। देन क्या हम यूज करेंगे, इसको आप बढ़िया से बना के रखिए नोट्स। देन हम क्या करेंगे, यहां पर हम लिख देंगे थीटा वन प्लस थीटा टू बराबर नब्बे डिग्री। इसी को ही हम कहते हैं कॉम्प्लीमेंट्री एंगल। इसी को क्या कहते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, कॉम्प्लीमेंट्री Angles, ठीक है, पूरक कोण, पूरक कोण, पूरक कोण होता है। और सप्लीमेंट्री का मतलब जब सम 180 डिग्री हो जाए तो इसको सप्लीमेंट्री कहते हैं, यानी समपूरक कोण। तो थीटा वन प्लस थीटा टू क्या है, नब्बे डिग्री है, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल होगा। अगर ऐसा दिया है मतलब ये theta one plus theta two नब्बे डिग्री होगा, या ऐसा भी हो सकता है कि theta one plus theta two नब्बे डिग्री है, तो ये सभी स्टेटमेंट सही होते हैं। तो इसको बढ़िया से आप एकदम नोट्स बना के रखिए अपने नोटबुक पर, और इसको अब हम डायरेक्टली अप्लाई करेंगे इन सवालों पे जो अभी अभी मैंने आपको दिखाया, ठीक है। तो ये पहला सवाल था जिसका रिजल्ट ऐसा क्यों है आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ सेक दिखा, कोसेक दिखा, डायरेक्टली कुछ नहीं करना है, four theta plus theta plus बीस डिग्री को नब्बे डिग्री कर देना है, ठीक। जैसे कि देखिए यहाँ पे दिया हुआ है कॉस टू अल्फा प्लस बीस डिग्री और यहाँ पे कोसेक अल्फा माइनस चालीस डिग्री, दोनों है यहाँ पर कॉस है और मल्टीप्लाइड बाय कोसेक है। तो कॉस मल्टीप्लाइड बाय कोसेक में क्या करना है, टू अल्फा प्लस दस डिग्री, ये वाला एंगल था। दूसरा एंगल क्या है, तो अल्फा माइनस चालीस डिग्री, ये वाला एंगल था। दोनों का सम कितना हो जाएगा, नाइनटी डिग्री हो जाएगा। क्लियर, यहां तक समझ में आ गया। अल्फा प्लस टू अल्फा होता है थ्री अल्फा, दस डिग्री माइनस चालीस डिग्री होता है माइनस का तीस डिग्री, दोनों बराबर कितना है नाइनटी डिग्री। मतलब यहां से थ्री अल्फा बराबर कितना हो जाएगा, तीस को दूसरी तरफ भेजेंगे एक सौ बीस आएगा, और तीन से इसको काटने पर कितना आ जाएगा चालीस डिग्री, मतलब अल्फा का वैल्यू कितना है तो फोर्टी डिग्री है। सी जो है सवाल का सही उत्तर। क्लियर है, यहां तक बातें समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए ये जो एक्सप्रेशन है इसको समझिए, और यहां पर अगर आपको दिया है cos one multiplied by cos two degree multiplied by cos three degree multiplied by, ऐसा करते करते कॉस 179 डिग्री तक आप जा रहे हैं, तो ऐसे एक्सप्रेशन के लिए आप चौकन्ना रहिए कि इसके बीच में जो वैल्यू आता है, इसके बीच में कहीं ना कहीं जो वैल्यू एक बार आएगा कॉस 90 डिग्री से भी मल्टीप्लाई होगा, और कॉस 90 डिग्री क्या होता है, जीरो होता है। जीरो में कितना भी आप मल्टीप्लाई कर लीजिए आंसर कितना आएगा, हमेशा जीरो आएगा। क्लियर? तो इस तरीके के एक्सप्रेशन से भी बचिए। ऐसा सवाल एग्जाम में आ गया तो ध्यान देना है कि कॉस 90 जो है वो जीरो होता है, बीच में जीरो आएगा, पूरा का पूरा वन यानी कि जीरो बन जाएगा। टेन सात डिग्री और यहां पर टेन सात डिग्री, देखिए यहां पर टेन सात डिग्री है, ग्यारह degree, tan twenty three, tan thirty, forty five, sixty seven, और 79 और 83 tan में है सारी वैल्यूज। हमें क्या पता है कि tan theta one into tan theta two बराबर वन होता है। कब? जब theta one plus theta two जो है ये कितना हो जाए, 90 डिग्री हो जाए। ये चीज हमने अभी अभी देखा है कि नहीं। सात डिग्री प्लस 83 डिग्री, सात डिग्री प्लस 83 डिग्री कितना हो गया, 90 डिग्री हो गया। मतलब इन दोनों को गुणा करने पर वन बनेगा। ये 11 डिग्री प्लस 79 डिग्री 90 हो गया, इसको गुणा करने पर वन बनेगा। 23 डिग्री और 67 डिग्री गुणा करने पर वन बनेगा। क्या बच गया? एक बचा tan 30 डिग्री, एक बचा tan 45 डिग्री। tan 30 डिग्री का वैल्यू क्या होता है, वन बाय रूट थ्री होता है, और tan 45 का वैल्यू क्या होता है, वन होता है। दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो वन बाय रूट थ्री इसका मान आ जाएगा। मतलब कि जो है बी इस सवाल का सही उत्तर है, बी इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर, यहां तक बातें समझ में आ गई? ठीक है, तो जो वैल्यूज है और फॉर्मूले आइडेंटिटीज जो है वो आपके फिंगर टिप्स में होने चाहिए। याद करने की कोशिश करिए इन सभी चीजों को, जैसे आप याद करेंगे, ठीक है, और यूज करना आना चाहिए कि फटाफट इसको कैसे यूज करें। सही समय पर सही फॉर्मूला आपको याद आना चाहिए। ये प्रैक्टिस से होगा, जितना ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ज्यादा आप इन फॉर्मूलेस को यूज करना सीख जाएंगे जल्दी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सब क्वेश्चन है। अगेन देखिए यहाँ tan एट थीटा माइनस ग्यारह डिग्री है और साथ में tan ग्यारह थीटा माइनस तेरह डिग्री, इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर फिर से कितना आया, वन आया। अगर यहाँ पे वन आया हुआ है तो हम जानते हैं इन दोनों को जोड़ने पर 90 डिग्री बनेगा। तो यहां से मैं इसको और इसे जोड़ देता हूं क्योंकि वन आ रहा है, तो रिजल्ट कहता है कि एट थीटा माइनस ग्यारह डिग्री प्लस ग्यारह थीटा माइनस तेरह डिग्री, इन दोनों को जोड़ने पर 90 डिग्री बनता है। ये रिजल्ट आपने नोट करके रखा है अभी अभी। आठ थीटा प्लस ग्यारह थीटा, आठ थीटा प्लस ग्यारह थीटा दोनों को जोड़ देते हैं। जैसे ही आठ थीटा और ग्यारह थीटा जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, उन्नीस थीटा आ जाएगा। माइनस इस ग्यारह डिग्री और तेरह डिग्री को जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, चौबीस डिग्री आ जाएगा। और ये किसके बराबर है, नब्बे डिग्री के बराबर है, ठीक। और उन्नीस थीटा का वैल्यू कितना हो गया, चौबीस को दूसरे तरफ जोड़ोगे भेजोगे तो जुड़ जाएगा, और जुड़ने पर आ रहा है एक सौ चौदह डिग्री, यानी उन्नीस से इससे काटोगे तो छह डिग्री आएगा, मतलब थीटा का मान कितना है, सिक्स डिग्री। थीटा का मान सिक्स डिग्री आ गया। लेकिन आपको थीटा का मान थोड़ी निकालने को कहा, आपको बोला गया दस थीटा, मतलब साइन दस इंटू छह करोगे तो साठ डिग्री आएगा, प्लस पांच इंटू छह करोगे तो तीस आएगा, मतलब कितना, तो कॉस तीस डिग्री। साइन तीस डिग्री होता है root three by two, cos तीस डिग्री होता है root three by two, root three by two plus root three by two करोगे तो रूट थ्री आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो ए सवाल का सही उत्तर है। क्लियर, यहां तक समझ में आ गई बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट वैल्यू है, यहां पर आप देख पा रहे हैं कि tan का कुछ वैल्यू बराबर कॉट का कुछ वैल्यू है।
टेन का कुछ वैल्यू बराबर कॉट का कुछ वैल्यू है और आपको कॉस थीटा माइनस बीस डिग्री का वैल्यू निकालना है। तो जैसे ही टेन थीटा वन बराबर कॉट थीटा टू होता है तो क्या करना है, दोनों को जोड़ के इक्वल टू नब्बे डिग्री कर देना है। तो टेन थीटा में कितना है, टेन थीटा में आप लोग देख पा रहे हैं सत्तर डिग्री माइनस थ्री थीटा है, प्लस कॉट थीटा में कितना है, तो यहां पर दिखाई दे रहा है नाइन थीटा माइनस ऑफ दो सौ अस्सी डिग्री। इन दोनों को जोड़ने पर कितना आना चाहिए, नाइंटी डिग्री आना चाहिए, ये रिजल्ट कहता है। नाइन थीटा में से थ्री थीटा माइनस करोगे तो सिक्स थीटा आएगा, माइनस यहां पर दो सौ अस्सी है, यहां पर सत्तर है, दो सौ अस्सी में से अगर सत्तर घटाओगे तो दो सौ दस आएगा, क्योंकि ये बड़ा है तो माइनस दो सौ दस डिग्री होगा, बराबर किसके, नब्बे डिग्री। इस दो सौ दस को दूसरे तरफ भेजते हैं तो दो सौ दस प्लस नब्बे तीन सौ बन जाएगा। तो छह थीटा, सिक्स थीटा का वैल्यू कितना है, तो तीन सौ डिग्री बन गया। अगर मैं इसे छह से काटूं तो यहां पर पचास डिग्री आएगा, मतलब थीटा का मान हमारे पास है फिफ्टी डिग्री। क्या निकालना था सवाल में, आपको निकालना था सिक्स थीटा डिवाइडेड बाय फाइव। तो सिक्स थीटा डिवाइडेड बाय फाइव क्या होता है, पचास डिवाइडेड बाय पांच करोगे दस आएगा, दस मल्टीप्लाइड बाय छह मतलब टेन का साठ डिग्री है यहाँ पे, प्लस कॉस में यहां पर आप देख रहे हैं थीटा माइनस बीस डिग्री, थीटा कितना लिया हमने, पचास लिया, पचास माइनस बीस करोगे तो कॉस का तीस डिग्री आएगा। क्लियर है? तो टेन साठ डिग्री भी रूट थ्री होता है, कॉस तीस डिग्री भी रूट थ्री बाय टू होता है। तो एलसीएम ले लीजिए टू, ऊपर आ जाएगा दो प्लस एक मतलब थ्री रूट थ्री, तो थ्री रूट थ्री बटा दो जो है उत्तर हो जाएगा। थ्री रूट थ्री बटा दो यानी कि ए जो है इस सवाल का सही उत्तर है। यहां तक क्लियर हो गई बातें, ठीक है। तो कभी भी यहाँ tan theta plus is equal to cot theta मिले, again same result, theta one plus theta two equal to ninety degree. Sine two theta बराबर कॉस थ्री थीटा माइनस पंद्रह है, तो आपको थीटा का मान बताना है। तो डायरेक्टली क्या करेंगे, इस टू थीटा को जोड़ देंगे किससे, इस थ्री थीटा माइनस पंद्रह से। तो two theta plus three theta हो गया फाइव थीटा, और पंद्रह को और जोड़ देंगे माइनस पंद्रह को, तो माइनस पंद्रह डिग्री बराबर है नाइन्टी डिग्री। इस पंद्रह डिग्री को दूसरी तरफ भेजेंगे तो फाइव थीटा बराबर कितना, तो एक सौ पांच डिग्री। तो थीटा बराबर कितना, थीटा बराबर इक्कीस हो जाएगा, ट्वेंटी वन डिग्री, यानी थीटा का मान हमें निकालना था तो कि ट्वेंटी वन डिग्री हो जाएगा। डी सवाल का सही उत्तर, ठीक है। अब इस प्रकार के क्वेश्चन से आपको फटाफट कैसे कैलकुलेशन करना है, क्यों यहाँ theta one plus theta two करना है, ये आपको समझ में आने लगा होगा। कॉट थीटा और यहाँ पे, यहाँ पर भी कॉट है, कॉट में कॉट मल्टीप्लाई करके इक्वल टू वन कर दिया तो कुछ नहीं करना है, डायरेक्टली इसको और इसको जोड़ के इक्वल टू नाइंटी डिग्री कर देना। तो ninety degree minus theta plus three theta minus पचास डिग्री, दोनों को जोड़ने पर कितना आ रहा है, नाइंटी डिग्री आ रहा है। तो ये नब्बे डिग्री, ये नब्बे डिग्री कट गया कि नहीं। थ्री थीटा माइनस थीटा करोगे तो टू थीटा आएगा, इस पचास को दूसरी तरफ भेजेंगे तो पचास डिग्री प्लस में हो जाएगा, मतलब दो से काटने पर ये वैल्यू बन जाएगा पच्चीस डिग्री, ठीक है। थीटा बराबर ट्वेंटी फाइव डिग्री आ रहा है, सी जो है सवाल का सही उत्तर। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, tan तेरह, tan thirty seven, tan पैंतालीस, tan तिरपन और यहाँ पर tan seventy seven numerator में। तो theta one plus theta two जब नब्बे होता है तो tan theta one tan theta two बराबर वन होता है। तो यहाँ तेरह दिख रहा है और यहाँ सेवेंटी सेवन, मल्टीप्लाई करने पर वन आना चाहिए। यहाँ थर्टी सेवन दिख रहा है, यहाँ फिफ्टी थ्री, मल्टीप्लाई करने पर वन आना चाहिए। पैंतालीस डिग्री है तो टेन पैंतालीस वन हो जाएगा। टू कोसेक साठ डिग्री, टू कोसेक साठ डिग्री, कोसेक साठ का वैल्यू क्या होता है बताइए भाई। कोसेक साठ डिग्री का मतलब पहले तो साइन साठ डिग्री याद करने की कोशिश करिए, रूट थ्री बाई टू होता है तो ये हो जाएगा टू बाई रूट थ्री। तो ये चीज को आपके माइंड में होना चाहिए। कॉस सिक्सटी डिग्री कितना है, कॉस सिक्सटी डिग्री होता है वन बाई टू, तो वन बाई टू का स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ थ्री बाई टू आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप समझिए, यहाँ पर टू मल्टीप्लाइड बाय इसका स्क्वायर करना है तो चार बटा तीन। Cos square sixty degree, cos sixty होता है हाफ, हाफ का मतलब वन बाय फोर हो जाएगा इसका स्क्वायर करने पर, माइनस थ्री बाई टू आएगा, ठीक, और प्लस का टू आ रहा है, ठीक। तो चलिए सॉल्व करिए, ये तीन ऊपर आ जाएगा तो यहाँ पर तीन डिवाइडेड बाय आठ है, इस चीज को बताइए क्या आएगा। और इस वाले एक्सप्रेशन को देखेंगे तो यहाँ पर एलसीएम आ जाएगा चार का, यहाँ तो चार है तो पूरा एक आएगा, यहाँ दो है तो दो से मल्टीप्लाई करोगे सिक्स, यहाँ कुछ भी नहीं है चार से मल्टीप्लाई करोगे तो ऊपर आठ आ जाएगा, ठीक। तो बताइए भाई कितना आ रहा है, ये चार भी ऊपर जाएगा या इस चार से इसको काट देते ना आठ को, तो दो यहाँ आ गया तो तीन बटा दो। इस ब्रैकेट के अंदर क्या है वैल्यू, एक प्लस आठ होता है नौ, माइनस छह करोगे तो तीन आ रहा है, मतलब तीन तीन को काटेगा तो आधा आ जाएगा, हाफ, ठीक है। One by two is the correct answer. तो डी जो है सवाल का सही, ठीक है। सारे वैल्यूज बहुत इंपॉर्टेंट है, वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं, आपको फटाफट इस चीजों को कैलकुलेट करना है। चलिए अगला सवाल देखिए, यहाँ दिया हुआ है which of the following is true, zero theta degree is less than theta is less than ninety degree. इसमें से क्या सही है आपको बताना है, zero degree less than theta less than ninety degree. अब कॉस थीटा बड़ा होगा कि कॉस स्क्वायर थीटा बड़ा होगा, सोचिए। देखिए जीरो डिग्री जो है, जीरो डिग्री का मतलब क्या होता है, कॉस जीरो डिग्री का मतलब होता है वन, और साथ में कॉस नाइंटी डिग्री का मतलब क्या है, तो कॉस नाइंटी डिग्री का मतलब होता है जीरो। मतलब कि यदि मैं कॉस थीटा की बात करूं तो कॉस थीटा जो है ये वन से तो छोटा है लेकिन जीरो से बड़ा है, वन से तो छोटा है और जीरो से बड़ा। अगर आपने सर्ड्स इंडाइसिस का क्लास देखा है तो सर्ड्स इंडाइसिस के क्लास में मैंने आपको ये बात बता के रखा है कि कभी भी कोई वैल्यू जीरो से वन के बीच में होता है, इसके घात को बढ़ाने से वैल्यू छोटा होने लगता है। यानी कि अगर ये वैल्यू जीरो से एक के बीच में है तो कॉस थीटा, और अगर मैं इसके सामने कॉस स्क्वायर थीटा दे ले लूं तो ये वैल्यू बड़ा होगा। जितना आप वर्ग बढ़ाओगे उतना वैल्यू छोटा होने लगता है, ठीक। अगर यहाँ पर ये वैल्यू वन से बड़ा होगा तो जितना आप इसका वर्ग बढ़ाओगे उतना ही वैल्यू इसमें बड़ा होते रहेगा। लेकिन जब जीरो से वन के बीच में है, जीरो से वन के बीच में होने पर इसका वर्ग यानी कि इसका पावर बढ़ाने पर वैल्यू छोटा होता है। मतलब कि जो वैल्यू बड़ा है वो है कॉस थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा छोटा है, क्योंकि यहां पर कोई इक्वल साइन नहीं है, ये लेस देन है, मतलब जीरो वन को भी टच नहीं किया, जीरो वन को टच करता तब जाके यहां पर ये इक्वल वाला साइन आ सकता था, लेकिन जीरो वन टच नहीं किया, मतलब जीरो से वन के करेक्ट बीच में है, जीरो वन के इक्वल भी नहीं है, तो यहां पर स्ट्रिक्टली यहां पर इस तरीके का सिंबल ही बनेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
जीरो से पाई बाय फोर के बीच में which of the following is a positive number. Zero से अगर हम पाई बाय फोर की बात करें तो निम्न में से कौन सा सही है। देखिए समझिए यहां पर बात को, जब हम साइन और कॉस के फंक्शन की बात करें तो साइन थीटा कैसा दिखता है, कॉस थीटा कैसा दिखता है। ये जीरो डिग्री है मान लेते हैं, ठीक है, और ये आपका 45 डिग्री है, यानी 45 डिग्री का मतलब पाई बाय फोर, और थोड़ा और आगे जाओगे तो यहां 90 डिग्री हो जाएगा। साइन जीरो डिग्री का वैल्यू क्या होता है, साइन जीरो डिग्री का वैल्यू होता है व-, अ, जीरो, और कॉस जीरो डिग्री का वैल्यू होता है, कॉस जीरो डिग्री का वैल्यू होता है वन। वहीं अगर मैं साइन 45 डिग्री की बात करूं, 45 डिग्री की बात करूं, तो ये होता है पाई बाय फोर, इसका वैल्यू वन बाय रूट टू होता है। और कॉस 45 डिग्री की बात करूं तो कॉस 45 डिग्री जो है ये भी वन बाय रूट टू ही होता है। लेकिन अगर साइन 90 की बात करूं, साइन 90 डिग्री 1 होता है और कॉस 90 डिग्री की बात करूं तो कॉस 90 डिग्री जीरो हो जाता है। मतलब कॉस फंक्शन की यदि मैं बात करूं, इस येलो लाइन को देखिएगा, ये 1 से स्टार्ट होता है 0 पे और इस तरीके से कम होते होते नीचे आ जाता है। लेकिन अगर मैं साइन फंक्शन की बात करूं तो 0 से स्टार्ट होता है, ये दोनों एक जगह पे इक्वल हो जाते हैं और यहां तक चला जाता है, मतलब ये वैल्यूज जो है इक्वल हो जाते हैं एक पॉइंट पर। और ये जो लाइन है यहां पर, ये वाला जो लाइन है, ये वाला वैल्यू 1 है, ये वाला वैल्यू 1 है, करेक्ट। इस पॉइंट पे जाकर जो वैल्यू आया, इतना जो वैल्यू है ये वन बाय रूट टू के बराबर है, करेक्ट। बात समझ में आ रही है? यहां से यहां तक जो दूरी है ये 1 है। तो आपको ये समझना होगा कि आपसे पूछा गया 0 से पाई बाय फोर के बीच में क्या होगा, इनमें से कौन सा पॉजिटिव है, इनमें से कौन सा धनात्मक यानी पॉजिटिव वैल्यू है, आपको समझना होगा। 0 से पाई बाय फोर के बीच में कॉस वाला जो है वो ऊपर है, साइन वाला नीचे है, मतलब cos theta minus sine theta जहां दिखा ये वाला वैल्यू जो है ये बड़ा होगा, क्योंकि कॉस थीटा बड़ा है और साइन थीटा छोटा है, मतलब ये 0 से बड़ा हो जाएगा, क्योंकि इस 0 से पाई बाय फोर के बीच में इस रेंज में कॉस थीटा ऊपर आता है, साइन थीटा नीचे आता है। कॉस थीटा बड़ा है, साइन थीटा छोटा है, लेकिन जैसे ही आप इससे आगे बढ़ेंगे तो साइन थीटा बड़ा हो जाता है, कॉस थीटा छोटा हो जाता है। 0 से 45 डिग्री के बीच में cos theta is greater than sine theta. Clear? चलिए आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन हो गया ये। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है tan x plus cot x जो है, इसके बारे में आपको बताना है। जब 0 से पाई बाय टू के बीच की बात हो रही है, देखिए 0 से पाई बाय टू के बीच में दोनों के दोनों पॉजिटिव होते हैं, माइनस इन्फाइनाइट से, यानी कि 0 से प्लस इन्फाइनाइट तक चलता है ये। और अगर आपको यहां पर निकालना है tan theta cot theta plus करने पर क्या आ रहा है, तो आपको एक चीज समझना होगा, अर्थमेटिक मीन, अर्थमेटिक मीन हमेशा ग्रेटर देन इक्वल टू होता है किसके, ज्योमेट्रिक मीन के, ज्योमेट्रिक मीन, ठीक है। मतलब कि जो इसका समानांतर समांतर जो इसका मीन होता है यानी मध्य होता है, ठीक है, ये हमेशा बड़ा या इसके बराबर होता है किसके, गुणोत्तर मध्य के, ठीक है, गुणोत्तर मध्य के। तो ये एक्चुअली मीन है, इसको आप नोट करके रखिए। Arithmetic mean greater than equal to हमेशा ज्योमेट्रिक मीन होता है। तो अर्थमेटिक मीन कैसे निकलता है, ज्योमेट्रिक मीन कैसे निकलता है, इसके बारे में थोड़ा सा हम डिस्कशन कर लेते हैं। जब मुझे tan x दिखा और cot x दिखा तो इसका अर्थमेटिक मीन होता है tan x plus cot x divided by two. ये एवरेज जो होता है उसी को ही अर्थमेटिक मीन कहते हैं। ज्योमेट्रिक मीन का मतलब होता है tan x multiplied by cot x का स्क्वायर रूट, ठीक है, ये होता है ज्योमेट्रिक मीन। और इसके बारे में मैंने आपको स्टार्टिंग में जब हम, अ, नंबर सिस्टम पढ़ रहे थे वहां पे मैंने बताया था आपको, जब हम नेचुरल नंबर की सीरीज वगैरह डिस्कस किए थे, जब हम अर्थमेटिक प्रोग्रेशन वगैरह डिस्कस किए थे, वहां पे लास्ट मैंने आपको थोड़ा सा इसके बारे में बताया था। अर्थमेटिक मीन जो होता है हमेशा greater than equal to geometric mean होता है। तो देखिए यहां से ये वैल्यू तो वन हो गया, ये वैल्यू वन हो गया, मतलब आपको अगर समझना है कि tan x plus cot x की बात अगर हो रही है तो ये हमेशा क्या होगा, greater than equal to two हो जाएगा, ठीक है। मैक्सिमम मिनिमम में भी ये चीज आपको सीखना है। Tan x plus cot x क्या होता है, हमेशा greater than equal to two होता है, मतलब यहां जो सही उत्तर हो जाएगा वो डी है। इक्वल कहां होता है अगर पूछ लिया जाए तो जब tan x equal to cot x हो गया वहां इक्वल हो जाएंगे इसके। तो tan x equal to cot x कितना होता है, 45 डिग्री पे होता है, ये भी वन होगा, ये भी वन होगा, बताइए टू के बराबर होगा कि नहीं, ठीक। तो यहां पर इक्वल टू साइन कब होगा, जब ये tan x बराबर cot x हो जाए, यानी कि 45 डिग्री पर। आगे बढ़ते हैं, जीरो से थीटा जो है पाई बाई टू के बीच में थीटा है, और ये जो फाई है जीरो से पाई बाई टू के बीच में है, ठीक है। और बोला गया कि थीटा जो है फाई से छोटा है, तो इनमें से कौन सा आपका सही जवाब है आपको बताना है। आपको बताया गया है कि थीटा जो है, थीटा जो है ये फाई से छोटा है। तो अभी अभी हमने देखा है कि इसका जो ग्राफ होता है जीरो से लेकर 90 डिग्री के बीच में कॉस थीटा का जो ग्राफ होता है वो इस तरीके से घटता है। और दूसरी बात आपको बता दी गई है कि थीटा छोटा है फाई से और दोनों के जो दोनों जीरो से 90 डिग्री के बीच में है, मतलब यहां पे थीटा यहां कहीं पे आएगा और फाई जो है यहां कहीं पे आएगा। बात समझ में आ रही है कि नहीं? तो आपसे ये पूछा जा रहा है कि कॉस थीटा बड़ा होगा कि कॉस फाई बड़ा होगा। देखिए समझिए, कॉस थीटा जो है वो यहां कहीं पे आएगा इतना वैल्यू, और कॉस फाई की यदि मैं बात करूं तो यहां कहीं पे आएगा इतना वैल्यू। तो बताइए कौन बड़ा है? जाहिर सी बात है ये ज्यादा बड़ा होगा, कॉस थीटा ज्यादा बड़ा होगा, क्योंकि पहले वाला वैल्यू ज्यादा बड़ा होता है, बाद में कॉस थीटा नीचे हो जाता है। Cos theta greater than cos phi, यानी कि बी जो है सवाल का सही उत्तर है। यहां तक क्लियर? आगे बढ़ते हैं। यहां पर दिया है भाई, यहां पर आपको बताना है साइन वन डिग्री साइन वन का मान, कॉस वन डिग्री कॉस वन का मान में क्या अंतर है। जैसे ही यहां पर वन लग जाता है तो ये वन क्या है, तो वन रेडियन है। वन क्या है, तो वन रेडियन है। और रेडियन वैल्यू जो होता है लगभग अप्रोक्सीमेटली 57 डिग्री के आसपास तक रहता है, ठीक। मतलब बताइए आप साइन वन डिग्री और साइन 57 डिग्री क्या बड़ा है? तो आपका जवाब होगा कि साइन 57 डिग्री बड़ा है। वन का मतलब साइन 57, तो ये तो गलत स्टेटमेंट है, पहला वाला स्टेटमेंट गलत हो गया, ठीक। इनमें से कौन सा सही है बताना था, लेकिन दूसरे वाले स्टेटमेंट में इसने उल्टा कर दिया, कॉस 1 डिग्री में और कॉस 57 डिग्री में कौन बड़ा है? जाहिर सी बात है ये बड़ा है, क्योंकि जैसे जैसे एंगल बढ़ता है 0 से 90 डिग्री में कॉस का वैल्यू कम होता जाता है, तो कॉस 1 डिग्री ज्यादा बड़ा होगा। लेकिन यहाँ पर इसने क्या कहा है, ये ज्यादा बड़ा है, तो ये भी गलत वो भी गलत, दोनों के दोनों गलत है। तो इनमें से कौन सा सही है? दोनों में से कोई भी सही नहीं है, ठीक है, ना ये सही है ना ये सही है, ठीक है। तो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, आपको समझना होगा। यहाँ पर ग्राफ के जरिए भी हम समझ चुके हैं कि साइन थीटा 0 से 90 के बीच में क्या करता है, कॉस थीटा 0 से 90 के बीच में क्या करता है। 0 से 90 में जब आप बढ़ोगे साइन थीटा बढ़ता है, लेकिन कॉस थीटा कम होता है। और 1 दिया है तो 1 का मतलब 1 रेडियन है, और रेडियन का मेजरमेंट होता है 57 डिग्री, इसके बारे में हमने चर्चा किया है इस वीडियो में। Sine alpha plus cos beta बराबर 2 है, तो cos alpha plus sine beta बराबर क्या होगा? देखिए साइन अल्फा का मैक्सिमम वैल्यू, साइन अल्फा का मैक्सिमम वैल्यू 1 हो सकता है, 1 से बड़ा नहीं होता, 1 से वापस नीचे आ जाता है, मतलब साइन अल्फा का मैक्सिमम वैल्यू 1 है, कॉस बीटा का मैक्सिमम वैल्यू भी 1 है। ये दोनों का दोनों जो है, इन दोनों का मैक्सिमम वैल्यू क्या है, तो दोनों का मैक्सिमम वैल्यू 1 है, 1 है, और इन दोनों का योगफल 2 दिया है, इसका मतलब एकमात्र सॉल्यूशन पॉसिबल है कि ये भी इक्वल टू 1 हो, दूसरा वाला भी इक्वल टू 1 हो। ये तभी संभव हो सकता है क्योंकि अगर यहाँ पर अगर ये वैल्यू थोड़ा सा भी छोटा हो गया, यानी अगर ये 0.9 हो गया, इसका मतलब इसको 1.1 होना पड़ेगा, और 1.1 ये कभी संभव नहीं हो सकता क्योंकि साइन अल्फा जो है माइनस वन से 1 के बीच में होता है, मतलब साइन अल्फा भी 1 होना चाहिए और कॉस बीटा भी 1 होना चाहिए। मतलब कि यहाँ पर एकमात्र सॉल्यूशन ये है कि अल्फा बराबर 90 डिग्री हो, बीटा बराबर 0 डिग्री हो। तो आपसे सवाल पूछ रहा है कॉस अल्फा का वैल्यू, तो cos 90 degree plus sine beta का वैल्यू इन्हें साइन 0 डिग्री, मतलब कि ये भी 0 प्लस ये भी 0, दोनों के दोनों 0, तो ओवरऑल आंसर क्या आएगा, 0 आ जाएगा। क्लियर, यहाँ तक बात समझ में आ गई। चलिए बढ़ते हैं आगे। Sine alpha plus cos beta 2 है और 0 less than equal to beta less than equal to alpha less than equal to 90 degree दिया हुआ है, तो sine 2 alpha plus beta divide by 3 का वैल्यू क्या है। अब फिर से जब आप इस चीज को देखेंगे, थोड़ा सा समझेंगे, तो साइन अल्फा इतना है, मतलब अल्फा का मान एकमात्र संभव यहाँ पर मान है कि अल्फा बराबर कितना हो जाए, 90 डिग्री हो जाए। बीटा बराबर क्या हो सकता है, तो बीटा बराबर केवल और केवल 0 डिग्री हो सकता है, दूसरा कोई संभव यहाँ पर मान नहीं है। आपसे 2 अल्फा प्लस बीटा पूछा है, मतलब साइन 2 अल्फा कितना हो गया, अल्फा तो 90 था, अल्फा का डबल करोगे तो 180 डिग्री आ जाएगा।
प्लस बीटा तो जीरो था, मतलब प्लस बीटा यहाँ जीरो ही रहेगा, divided by three, divided by three, तो तीन से इसको काटोगे तो कितना आएगा, साठ आएगा, सिक्सटी डिग्री। तो सवाल आपसे साइन सिक्सटी डिग्री पूछ रहा है और साइन सिक्सटी डिग्री कितना है, तो रूट थ्री बाय टू है, रूट थ्री बाय टू है। और यहां पर आप ऑप्शन में जाओगे तो ऐसा कोई मान ही नहीं है, आपको बस यहां पर डायरेक्टली अल्फा के टर्म्स में वैल्यू पूछ रहा है। तो बताइए भाई अल्फा कब यहां पर आपको रूट थ्री बाय टू का मान देगा। अब देखिए आपको क्लियरली दिखना, दिखाई दे रहा होगा कि जब मैं यहां पर alpha cos alpha by three करूं तो कॉस अल्फा बाय थ्री मतलब 90 डिग्री बाय थ्री, 90 डिग्री बाय थ्री मतलब कॉस ऑफ 30 डिग्री, और कॉस 30 डिग्री का मतलब भी रूट थ्री बाय टू होता है, ठीक। तो फटाफट आप यहाँ पर ऑप्शंस को स्कैन करेंगे तो रूट थ्री बाय टू मुझे यहीं पे दिख रहा है, क्योंकि कॉस नाइन्टी बाय तीन करोगे तो कॉस 30 डिग्री होता है और कॉस 30 डिग्री का मान रूट थ्री बाय टू होगा। बी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। यहां तक समझ में आ गई बात। चलिए, ए बी सी एक ट्रायंगल है, Angles ऑफ अ ट्रायंगल है, out of this which is incorrect. तो ए बी सी किसी त्रिभुज के कोण है, इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है। अब यहां से आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए, जब यहां पर दो चीजें दी हुई है तो लेफ्ट साइड में कुछ वैल्यू है, राइट साइड में कुछ वैल्यूज है। Angles की यदि मैं बात करूं तो एंगल यहां पर क्या है, A plus B by two, यहां सी बाय टू है। यदि मैं थीटा वन को A plus B by two ले लूं और थीटा टू को क्या ले लूं, सी बाय टू ले लूं, तो यहां पर अगर आप theta one plus theta two करेंगे तो क्या मिलेगा, A plus B plus C मिलेगा कि नहीं, A plus B plus C मिलेगा डिवाइडेड बाय टू। और A plus B plus C क्या होता है, 180 डिग्री होता है, तो 180 डिग्री डिवाइडेड बाय टू है, मतलब कितना, तो 90 डिग्री। मतलब यहां थीटा वन प्लस थीटा टू बराबर किसके है, 90 डिग्री के है। और जब ये 90 डिग्री होता है तो हमने रिजल्ट देखा है कि कौन-कौन इक्वल होते हैं। तो आपको बस ये चेक करना है यहां पर कौन सा ऑड वन आउट है। हमने क्या-क्या रिजल्ट देखा है, कॉस और साइन में तो हमने देखा है कि कॉस थीटा वन बराबर कॉस थीटा टू होता है जब थीटा वन प्लस थीटा टू 90 डिग्री। एक त्रिभुज के तीनों कोण जो है इसका समीशन 180 होता है, इसका आधा 90 डिग्री होगा, मतलब theta one plus theta, theta one ये है प्लस थीटा टू ये, इन दोनों को जोड़ने पर 90 आ रहा है। कॉस थीटा वन बराबर cos theta two sine theta two सही है। आपको यहां निकालना है कौन सा कथन सही नहीं है। हमने कॉट और टेन में भी ये रिजल्ट देखा, साइन और कॉस में भी रिजल्ट देखा, लेकिन क्या हमने टेन और सेक में रिजल्ट देखा, नहीं देखा। मतलब ये वाला कथन जो है सही नहीं है और इन ऑप्शन में आपको वही चेक करना था जो सही नहीं है। Tan A plus B is equal to sec C by two, tan A plus B by two is equal to sec C by two, ये गलत है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपके स्क्रीन के ऊपर है, यहां पर इसको सॉल्व करिए। यहां दिया हुआ है the sum and the difference of two angles are twenty two by nine radian and three thirty six degree respectively. What are the values of the, what is the value of the smallest angle in degree measure. मतलब ये दो कोण है जिसका योगफल और अंतर बाईस बटे नौ रेडियन और छत्तीस डिग्री है, तो तब छोटे कोण का मान क्या आपको बताना है। तो देखिए मान लेते हैं कि x और y दो कोण है जिसमें x बड़ा है y छोटा है। तो आपको क्या बताया गया कि इन दोनों का योग जो है x प्लस वाई का जो योग है ये बाईस डिवाइडेड बाय नौ रेडियन है, और साथ में आपको दिया है कि x माइनस वाई जो है इसका मान 36 डिग्री है, 36 डिग्री। आपको इसमें से छोटा वैल्यू निकालना है। बाईस ट्वेंटी टू डिवाइडेड बाय नौ रेडियन का मतलब क्या होता है? एक रेडियन मान, एक रेडियन का मान हमने देखा है कितना है, 180 डिग्री डिवाइडेड बाय पाई, क्योंकि पाई रेडियन का वैल्यू इतना होता है। और पाई का मान यानी कि अगर एक रेडियन का मान इतना है तो बाईस बटे नौ रेडियन का मान इतना हो जाएगा, जिसका मतलब है इसमें आपको क्या मल्टीप्लाई करना है, 180 डिग्री डिवाइडेड बाय पाई। और पाई को अप्रोक्सीमेटली हम जानते हैं इसका वैल्यू क्या है, 22 बाय सेवन, तो 22 नीचे 7 ऊपर चला जाएगा। बताइए भाई वैल्यू कितना आएगा। इस 22 से इस 22 को काट सकते हैं, 9 इसको 20 बार काट देगा, मतलब कि ये 140 डिग्री है। इसके जगह मैं क्या लिख सकता हूं, इसके जगह मैं लिख सकता हूं 140, 140 डिग्री। अब आपको इसमें से छोटा वैल्यू चाहिए था तो छोटा वैल्यू के लिए मैं दोनों को माइनस कर देता हूं। जैसे ही मैं माइनस करूंगा तो ये x से x कट जाएगा, y माइनस माइनस y तो प्लस हो जाएगा, मतलब 2y बराबर हो गया, इन दोनों का अंतर है तो 104 आएगा, मतलब y का वैल्यू कितना है, 52 डिग्री है, 52 डिग्री, मतलब कि यहां से छोटा वाला जो एंगल है वो 52 डिग्री हो जाएगा। एक सवाल और देखते हैं सेम पैटर्न का, इसको बताइए भाई इसका उत्तर क्या आएगा। If the sum and the difference is 135 degree and pi by 12 respectively, then what is the largest in radian? तो दो एंगल है x और y, x और y का योगफल है 135 डिग्री और साथ में x माइनस वाई जो है इसका वैल्यू है पाई बाय बारह डिग्री। अब 135 डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करना पड़ेगा क्योंकि उत्तर रेडियन में चाहिए। तो 135 डिग्री का मतलब क्या होता है, इसमें मैं क्या मल्टीप्लाई कर दूंगा, पाई बाय 180 कर लूंगा, क्योंकि 180 डिग्री बराबर क्या था तो पाई रेडियन था, तो एक डिग्री बराबर क्या हो जाएगा, पाई बाय 180 रेडियन हो जाएगा कि नहीं। तो जब हम डिग्री से रेडियन में कन्वर्ट कर रहे हैं और रेडियन से डिग्री में कन्वर्ट कर रहे हैं, दोनों चीज आपको सीखना है। तो यहां से 135 डिग्री का मान कितना हो जाएगा, इतना रेडियन हो जाएगा। तो 45 से काटोगे तो ऊपर 3 नीचे 4 आ रहा है, मतलब कि ये जो वैल्यू है इसका मान हो गया तीन पाई बाय चार, थ्री पाई बाय फोर। अब आपको क्या निकालना है, इसमें बड़ा वैल्यू निकालना है, तो बड़ा वैल्यू x है, तो x के लिए मैं दोनों को जोड़ूंगा, y और y कट जाएगा, टू एक्स आ गया यहाँ पर। दोनों को जोड़ने पर एलसीएम हो जाएगा 12, यहाँ पर 4 है तो 3 से मल्टीप्लाई होगा तो 9 पाई आ जाएगा, और इसको जोड़ने पर कितना आ जाएगा, फिर से पाई आ जाएगा, मतलब दोनों के दोनों हो गए two x is equal to nine plus one करोगे तो टेन पाई बाई ट्वेल्व होगा, ठीक है। 2 से काटोगे तो यहाँ 5 आ रहा है, मतलब x बराबर कितना है तो फाइव पाई बाय ट्वेल्व है, फाइव पाई बाय ट्वेल्व, ठीक। तो आपको यहाँ पर बड़ा एंगल निकालना था जो कि कितना हो जाएगा five pi by twelve, radian measure में निकालना था तो सी इसका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब मैं यहाँ पर इस वीडियो को रोकता हूँ। तो यहाँ पर हम इस वीडियो में जो कवर किए हैं वो है Angles और Sin Cos Tan का हमने Ratios कवर किया कि Ratios और Angles क्या होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वाले वीडियो में मैं स्टार्ट करूंगा आइडेंटिटीज, और बहुत सारे सवाल जो हैं आपके आइडेंटिटीज से बनते हैं। तो इस वीडियो को यहाँ पे रोकते हैं, सेकंड पार्ट में कंटिन्यू करेंगे आइडेंटिटीज के जरिए। थैंक यू सो मच, इस वीडियो में इतना ही।